एपिसोड की स्टार्टिंग में हम देखते हैं जो क्या बोलते हैं, प्रिंसेस जो होती है वो कहती है हमारे मेन से, हे हैंडसम वॉरियर, वैसे तुम्हारा नाम क्या है और तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने मेरी जान बचाई। वो कहती है मुझे इस वक्त अपना थोड़ा डॉक्टर को भी चेकअप कराना है, क्या तुम मेरे साथ चलोगे? हमारा मेन कहता है क्यों नहीं प्रिंसेस, मेरा नाम है सुन वुकोंग और मैं आपकी सेवा में हाजिर हूँ माय लिए। मामी अपने मन में कहता है कि अगर तुम प्रिंसेस की साइड रहोगे तो तुम्हें बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलेगी जिससे तुम लोगों को बचा पाओगे। तभी हम देखते हैं कि आवाज़ आती है रुको, और हम देखते हैं वहाँ पे एक बिल्ली वाली है या शायद तक ये वुल्फ क्लैन की शायद तक है मेंबर, वो आती है। वो आते ही कहती है कि एक आवारा मंकी ने, आवारा बंदर ने हमारे प्रिंसेस को जान, हमारी प्रिंसेस की जान बचाई है। तो हमारे इस कबीले के नियम के अनुसार अगर कोई भी बंदा बाहर से आता है और, और, और अगर कोई वो मेल होता है और अगर हमारी मतलब कि फीमेल हमारी प्रिंस हमारी प्रिंसेस की मदद करना चाहता है या फिर उनको सर्व करना चाहता है तो उसे पाँच साल पहले प्रिजन में रहना होगा, उसे पाँच साल एक नौकर के रूप में काम करना होगा। मैं कहता मैं जानता था, मैं जानता था कोई ना कोई तो आएगा, क्योंकि ये सब कुछ इतना आसान तो नहीं होने वाला था। देखते हैं प्रिंसेस कहती है कि इंपीरियल मास्टर आप ऐसा नहीं कर सकते, प्लीज ये मेरा आदमी है। वो कहती है कि ये हमारे कबीले का रूल है जो कि आपके फादर ने बनाया है। और फिर वो कहती है ठीक है चलो मैं एक शर्त रखती हूँ, अगर ये मतलब कि क्या होता है मार्शल आर्ट एरिना में पार्टिसिपेट करता है और वहाँ पे जीत जाता है तो हम इसको ज्वाइन करने देंगे। तो आपको पता है ना क्योंकि हमारे ट्राइब में सिर्फ ताकतवर लोग ही ज्वाइन कर सकते हैं। हम देखते हैं प्रिंसेस कहती है कि मैं अपने फादर से कहूंगी कि इस रूल को मतलब कि तो चेंज करने की कोशिश करे और मैं आशा करती हूँ कि तुम इस चीज़ को मतलब कि जीत जाओ और हमारे और क्लैन को ज्वाइन कर लो। फिर वो कहती है पर लेकिन इसको जीतना इतना आसान नहीं है। हमारा मेकड़ी कहता है टेंशन मतलब प्रिंसेस, बस छोटी सी फाइट ही तो है, मैं कर लूंगा, टेंशन मतलब मैं आपसे वादा करता हूँ। हमारा मेकड़ी कहता है लगता है ये जो नेशनल मास्टर जो इंपीरियल मास्टर ये मुझे कुछ ठीक नहीं लगती, लगता है यही होगी जो कि प्रिंसेस को हम करना चाहती है, चलो देखते हैं। हमारा मेकड़ी उसके पास आता है। हमारा मेकड़ी कहता है मैं इंपीरियल मैं इस मार्शल आर्ट एरिना में फाइट करने के लिए तैयार हूँ। वो कहती है ओ अच्छा तो ठीक है। वो अपने मन में कहती है, वो अपने मन में कहती है मुझे लगा था मेरा प्लान फेल हो जाएगा पर नहीं, लगता है मेरा प्लान अभी सही लग रहा है। मुझे लगता था कि मैं इस बंदे से सामना नहीं कर पाऊंगी पर लेकिन अब इसने खुद ही ये डिसाइड किया है, अपनी ज़िंदगी को रिस्क में डाला है, तो चलो देखते हैं इस जैसे कचरे को तो चलो अभी हम हटा देते हैं अपने रास्ते से। हम देते हैं वो लोग हमारे मेकड़ को मतलब कि किसी एक अरीना में वहाँ पे बिठा देते कि तुम यहाँ पे इंतजार करो, समझो तुम्हारा नंबर आने आने तक। हमारे मेकड़ कहता है सालों ने कहाँ धक्का दिया यार। वो कहता है उस इंपीरियल मास्टर को तो मैं इतनी बुरी तरीके से मारूंगा, इतनी बुरी तरीके से मारूंगा कि वो याद रखेगी, टॉर्चर करूंगा उस साली को मैं। अभी हम देखते हैं वहाँ एक हिरण वाला, मतलब हम देखते हैं वहाँ बकरे वाला एक बूढ़ा आदमी आता है। वो कहता है बच्चा लगता है तुम यहाँ नए हो, अच्छा ठीक है, तुम्हारे लिए बेटर रहेगा कि जरा तुम आसपास देखो। हम हमें आसपास देखते हैं तो वहाँ पे बहुत सारे लोगों की हड्डियाँ टूटी होती है। हम हमें कहते हैं बाप रे बुढ़ाओ, ये सभी लोग क्या फाइट करते करते ये बाप रे बुरी तरीके से हुए हैं क्या। ये सुन के वो कहता है हाँ अरे बेचारे सारे सारे यहाँ पे आए थे मतलब कि क्या बोलते हैं हमारे कबीले को ज्वाइन करने के लिए, पर लेकिन बेचारे नहीं बच पाए, हड्डियां टूट गई इनकी। हमारे मेकटर ये देख के अपने मन में कहता है, हमें कहता है लगता है इस ट्राइब में आदमियों को ज़्यादा अहमियत नहीं मिलती है, तभी तो यहाँ पे जो सोल्जर्स भी है इंपीरियल सोल्जर्स वो भी सारी फीमेल है, हर सोल्जर यहाँ पे फीमेल है, यहाँ पे आदमियों को कोई अहमियत नहीं मिलती। ठीक है तो मुझे इस रूल को चेंज करना होगा, अगर मैं जीत जाता हूँ तो ये मेरे लिए सक्सेस रहेगा, मैं इस तरह प्रिंसेस के भी बहुत पास आ पाऊंगा। फिर हम देखते हैं एरेना का सीन, जहाँ पे हम देखते हैं प्रिंसेस कहती है कि I hope मिस्टर सन वुकोंग जो है वो इस मैच को जीत जाए, पर मुझे नहीं पता कि क्या उनका अपोनेंट कौन होने वाला है। तभी हम देखते हैं पीछे जो गाय वाली होती है वो कहती है प्रिंसेस आप टेंशन मत लीजिए, मंकी जो है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, हम पक्का यकीन है कि वो पक्का जीत जाएगा। हमारा मेकर आता है, वो कहता है योर हाइनेस टेंशन मत लीजिए, मैं आपसे वादा करता हूँ कि मैं ही जीतूंगा। हम तभी देखते हैं वहाँ पे वो वेरिएबल वाली होती है, वो कहती है तो ठीक है चलो ग्रुप एटीन तुम जाओ। और हम देखते हैं वो अपने अपने कहती है कि चलो देखते हैं क्या आखिरकार इनके आगे कौन टिक पाएगा। वैसे भी ये लोग जो है ये वॉरियर लेवल पे हैं और मंकी जो है वो तो शायद तो मुझे नहीं लगता कि मतलब कि सी लेवल पे भी होगा क्या। हम्म, चलो देखते हैं। पर मामे आता है और अपनी कैंची से उसका बीच वाला घोड़ा ही काट देता है। ये देख के सभी लोग हैरान हो जाते हैं। वो कहती है कि क्या आखिरकार इस मंकी ने एक वॉरियर लेवल के बंदे को हरा दिया एक ही सेकंड में, इम्पॉसिबल बोल तो इम्पॉसिबल, ये नामुमकिन है। हमारे मेकर कहता है जरा आंखें खोल के देखो, मैंने एक को नहीं यहाँ पे सौ से भी ज्यादा को हरा दिया है, ये बेचारे मेरे सामने क्या ही टिक पाएंगे। वो सभी अपना मेन पार्ट पकड़ के बैठे हैं कि अरे बाप रे मैं बाप नहीं बन सकता अब। ये देखिए वो लोग कहते हैं कि ओ माय गॉड ये मंकी बाप रे कितना ज्यादा पावरफुल है, मैंने कभी नहीं सोचा था। अरे बाप रे इससे तो थोड़ा दूर रहना होगा फ्यूचर में। हम देखते हैं जो वेरेबल वाली होती है वो कहती है आखिरकार ये हो क्या रहा है, ये बंदर आखिरकार ये तो बस एक अपनी जनरल अपनी जूनियर जनरल स्टेज का है, आखिरकार ये वॉरियर लेवल के बंदे को कैसा हरा पा रहा है, ये कैसे। चलो एक काम करो, अब एक काम करो, एक लीडर स्टेज के बंदे को लेके आओ, समझे, यानी ए लेवल के यानी कि बी लेवल वाले बंदे को लेके आओ लीडर स्टेज के, समझे। ये सुन के वो कहते हैं ठीक है। तभी हम देखते हैं वहां पे एक मतलब कि बी लेवल वाला मतलब कि लीडर स्टेज का बंदा आता है और ये एक पनिशर होता है, वो आता है और वो एक वुल्फ मतलब कि एक बैल होता है, वो हमारे मेकर पर अटैक पे अटैक करता है। मेकर कहता है बाप रे इसकी बॉडी इसकी पावर सच में देख के ऐसा लगता है कि ये सच में एक लीडर स्टेज का बंदा है, इसकी वीकनेस मुझे ढूंढनी होगी। वो सांड वाला डीमन कहता है अच्छा आ जाओ आ जाओ देखते हैं तुम्हें कितना दम है। मेकर कहता है इसके जो पुराने एक एक अटैक जो है वो बाबा सही सही ढंग से काम नहीं करे, उनमें कोई ना कोई फ्लो है, चलो मुझे कोई ना कोई रास्ता मिल चुका है कि आखिरकार मैं क्या करूंगा, अ, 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 यहाँ पे हाँ मिल जाएगी। हमारा मेकर अपने पैंट में हाथ डालता है और एक लाल कलर का कपड़ा निकालता है। वो कहता है मैंने बहुत सारे टीवी सीरियल्स में देखे हैं, हाँ मुझे पता है कि आखिरकार मुझे कैसे करना है। हम देखते हैं मामे कहता है आजा आ बेल आ बेल मुझे मार, ये देख इधर, इधर, हाँ आजा। हम देखते हैं वो कहता है साले बच्चे मुझे गुस्सा मत दिला, और वो आता है उसके ऊपर। हमारे मेकर कहता है आजा बच्चे, और हमारे मेकर वहां पे अपनी बिजली की पावर का इस्तेमाल करता है, उसके ऊपर अटैक करता है। वो कहता है तुम बिजली कंट्रोल कर सकते हो। देखते लोग कहते हैं कि बाप रे इसने सिर्फ पांच मिनट में एक लीडर स्टेज के बंदे तक तो हरा दिया, बाप रे ये बंदा आखिरकार है क्या। हमारे मेकर कहते हैं बाप रे तो बहुत बदबूदार है यार। हम देखते हैं प्रिंसेस अपने मम्मी कहती है मैंने कभी नहीं सोचा था कि मिस्टर सन वुकोंग इतने ज्यादा पावरफुल होंगे, बाप रे ये यहाँ तक कि मतलब कि मेडिसिन में तो माहिर है ही, पास साथ में इनके पास इलेक्ट्रिक पावर भी है, बाप रे ये किस तरीके के टीचर किस तरह के बंदे हैं, मुझे नहीं लगता कि इनके सामने कोई टिक पाएगा क्या यार। फिर हम देखते हैं जो वुल्फ वाली होती है इंपीरियल मास्टर, वो कहते हैं कोई बात नहीं कोई बात नहीं, मेरा भी लास्ट अपोनेंट बाकी है, जाओ तुम्हारी बारी है, आखिरकार तुम अपने टैलेंट को क्यों नहीं दिखाती। और हम देखते हैं उसके सामने एक बटरफ्लाई वाली क्या बोलती है एक डीमन होती है जो कि एक लड़की होती है, कितनी खूबसूरत होती है, कितनी बवाल होती है।
वो कहती है फाइनली अब जो गेम है वो स्टार्ट होगा, अब इसमें यहाँ पे मौत का तांडव होगा। मामी कहता है, मैं इसका लेवल देख के बता पा रहा हूँ, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है, बोले तो बहुत ज़्यादा, पिछले पहले वाले से भी ज़्यादा, और ये एक फीमेल है, और मैंने सुना इनके ट्राइब में फीमेल जो होती है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल लगती है, ये लगता है, और ये एक तो असैसिन वाली है, ऊपर से ये एक असैसिनेशन वाली है, ठीक है, तो यानी इसका मतलब है कि ये मेरे को यहीं कहीं खत्म करना चाहती है। हम देखते हैं वो कहती है कि तुम्हें इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, समझे, बस दो मिनट का ही खेल है। हम देखते हैं उसकी स्पीड को देख के मामे कहता है अच्छा तो ये सच में एक असैसिनेशन है, हम्म असैसिन है, इसकी स्पीड लाजवाब है, मैं मान गया। हम देखते हैं वो उसके ऊपर विंग से अटैक करती है अपनी साउंड और विंग से। वो कहती है कि तुम मेरे सामने नहीं टिक पाओगे बच्चे। हम देखते हैं लोग कहते हैं कि ये असैसिनेशन से जरा बचना, ये असासिन जो है ये उतरते ही सीधा अपना ट्रंप कार्ड इस्तेमाल करती है जिसके जिससे इसके सामने कोई ना टिके। हमारे मेकर को दर्द हो रहा होता है। हम देखते हैं वो उसके ऊपर अटैक करती है कि अब तुम मरोगे। हमारा मेकर कहता है मुझे अपनी जान को थोड़ा रिस्क में लेना होगा, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल लगता है, मुझे अपनी थोड़ी ब्लड लाइन का इस्तेमाल करना होगा। हम देखते हैं वो कहती है क्या बात है, तुम अब इसी वॉरियर लेवल पे हो और तुम मुझे एक लीडर लेवल की बंदे को बड़े आराम से मतलब कि डिफेंड कर रहे हो, क्या बात है, क्या बात है। देखते हैं प्रिंसेस कहती है कि ये तो गलत है, आखिरकार जो जो लड़की जो है वो लड़की असैसिनेशन असासिन वो एक लीडर लेवल की है और मिस्टर सन वुकोंग जो है वो सिर्फ अपनी वॉरियर लेवल पे है, ये तो अन, ये तो गलत है, आखिरकार ये तो उनसे ज्यादा हाई लेवल की लड़की है। हम देखते हैं सभी लोग भी उसका सपोर्ट करते हैं कि हाँ ये गलत है, इनके साथ अन्याय हो रहा है। तभी हम देखते हैं वुल्फ कहती है कि मैं यहाँ की इंपीरियल मास्टर हूँ, मैं जो चाहे वो मैं कर सकती हूँ, समझे, मैं नहीं चाहती कि ये लड़का हमारे यहाँ पे ज्वाइन हो, तो मैं इसे जान से भी कभी मारना चाहती हूँ और मेरा ऑर्डर इसका मतलब है किंग का ऑर्डर है, समझे, तो मेरे अगेंस्ट में जाना चाहोगे? ये सुन के वहाँ सभी चुप हो जाते हैं। हम देखते हैं वो जो लड़की जो होती है असासिन वो कहती है कि तुम क्या ही कर सकते हो, चलो आओ। हम देखते हैं वो उसके ऊपर स्पीड से अटैक करने लगती है। वो कहती है क्या हुआ, आखिरकार तुम इतने स्लो क्यों हो मंकी, आओ ना। मामे कहता है इसका शेडो क्लोन और ये दोनों को दोनों एक जैसे ही हैं, ये दोनों ने अपने आप को फ्यूज करके रखा है, अगर मुझे इसको हराना है तो मुझे इसकी स्पीड को सबसे पहले सील करना होगा। हम देखते हैं वो लड़की अपने अपने कहती है कि जैसा कि नेशनल मास्टर ने मुझे कहा था अगर मैं इसे हरा देती हूँ तो वो मुझे दस बोले तो ए लेवल के बंदों की मतलब कि क्या बोलती है सेक्रीफाइस देगी, जिससे मेरी पावर बहुत बढ़ेगी, मैं उनको एब्जॉर्ब कर पाऊंगी उन ह्यूमंस को। हम हमें कहता है क्या मैं अपनी वाइफ यानी कि डीमन क्वीन को यहाँ समन करूँ? नहीं, वो तो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, एक अटैक में वो पूरा पूरा किंगडम ही तबाह कर देगी, ये पूरा और टेरिटरी ही तबाह कर देगी। नहीं नहीं नहीं, ये मेरी खुद की फाइट है तो मैं खुद लड़ूंगा। हम देखते हैं हमारे कहता है अभी रुको, मैं तुम्हें अभी सबक सिखाता हूँ। हमारे अपने हाथ में अपनी बिजली के पाव का अटैक करता है, पर लेकिन वो जो लड़की जो होती है वो अपने ऊपर मतलब कि शील्ड लगा लेती है। वो कहती है कि अरे बच्चे एक ट्रिक तुम कब तक करोगे, तुम मेरे सामने नहीं टिक सकते। नेशनल मास्टर जो होती है यानी इंपीरियल मास्टर, वो कहती है कि सच में इस बंदर में दम है, ये मेरे भेजे हुए असासिन को बड़े आराम से टक्कर दे रही है, पर लेकिन मैं इतनी आसानी से हाथ थोड़ी ना मान सकती हूँ, मैंने ऑलरेडी चीज़ों को तैयार रखा है। ठीक है स्नीक अटैक। हम देखते हैं कोई आता है उसके पीछे से और हमारे मेन कैरेक्टर के पैर को पकड़ लेता है। ये कहता है ये तो चीटिंग है। हम देखते हैं हम देखते हैं प्रिंसेस कहती है ये तो चीटिंग है, ये तो रूल के अगेंस्ट में है। वो कहती है रूल मैं हूँ, सब कुछ मैं ही हूँ, समझे, मैं जो चाहूँ वो कर सकती हूँ, चलो सभी इसके ऊपर अटैक करो। हम देखते हैं जो बर्ड होती है मतलब कि लड़की जो होती है असैसिन, वो अपने हाथ में अपने शूटिंग गन निकालती है और मामे के ऊपर अटैक करने बढ़ जाती है कि आज तुम इस अटैक से मरोगे। वो मामे के सर के अंदर उसे घुसा देती है। मामे कहता है बाप रे मेरा सर मेरे सर के अंदर घुस चुका है, पर मैं हार नहीं मानूँगा। मेरे पास ज़ोंबी ब्लड है, मैं कुछ भी कर सकता हूँ। मैं कहता है, मैं इस तरह से नहीं मर सकता, बिल्कुल भी नहीं, बोले तो बिल्कुल भी नहीं, खासकर मैं मैं लिन से शादी करे भी नहीं तो बिल्कुल भी नहीं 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 नहीं, बिल्कुल भी नहीं। और हम देखते हैं उसके दिमाग में याद आने लगती है कि कैसे उसने अपने से अपनों अपनों से वादा किया था कि वो ज़िंदा आएगा, वो उनके परिवार को ज़िंदा लेके आएगा। वो कहता है, मैंने वादा किया था, मैंने वादा किया था, मैं ऐसे नहीं मर सकता। अभी हम देखते हैं मामे अपना और पावर बढ़ाता है और अपनी अपनी अवेकनिंग पावर को मैक्स लेवल पहुँचा देता है, जिसके कारण हम देखते हैं उसकी पावर बढ़ती है, उसका हीलिंग वो अपने आप को हील कर लेता है, उसके बाल लंबे हो जाते हैं, उसकी पावर बढ़ जाती है। ये देखिए वो कहते हैं, ये कैसे हो सकता है आखिरकार? इसकी पावर पहले से ज़्यादा बढ़ चुकी है, मैंने तो इसका दिमाग ही फाड़ दिया था, पर लेकिन ये ये ज़िंदा कैसे है? वो कहते कोई बात नहीं, मैं इसे फिर से इस वक्त मार दूँगी। हमारे मेन वहाँ पे किसी चीज़ का इस्तेमाल करता है, अपनी माइंड पावर का इस्तेमाल करता है। वो कहता है, तुम्हारी ब्लड लाइन वहीं के वहीं सप्रेस हो जाए। और हम देखते हैं, तभी हम देखते हैं उसकी दिमाग को कंट्रोल कर देता है। वो कहता है, तुम कोई लड़की नहीं हो, तुम एक कुतिया हो, कुतिया कुतिया। और हम देखते हैं, वो कहती है हाँ मैं कुतिया हूँ, ये मेरी वीकनेस है, आ जाओ आ जाओ। हमारा मेन कहता है, अबे साले, इतनी बेकार वीकनेस यहाँ किसकी होती है? साले, मैंने इसका दिमाग मैनिपुलेट किया, पर मेरे को सच में यकीन नहीं होता, ये आखिरकार है क्या? हम देखते हैं वुल्फ वाली कहती है, आखिरकार इसको हो क्या गया है? ये इस तरह से क्यों कर रही है? ये अपनी वीकनेस क्यों दिखा रही है? हमारा मेकर आता है और उसके पिछवाड़े पे हाथ मारता हुआ कहता है कि तो मैं जीत गया, मैंने तुम्हें हरा दिया। देखते हैं रेफरी कहता है, बहुत बढ़िया, यानी कि कॉम्पिटिटर जो है सुन वुकोंग, वो जीत चुका है इस इस मैच को। हम अमेरिका कहता है इंपीरियल मास्टर जो है, उसने मेरे अगेंस्ट में बहुत सारी डिफिकल्टी खड़ी की, पर फिर भी हाँ मैंने बड़े आराम से इसको हरा दिया है। जो गाय वाली जो होती है, वो कहती है वाह इसने बैड गर्ल को हरा दिया मतलब कि असैसिन को हरा दिया, क्या बात है। हम देखते हैं दूसरी वाली कहती है, लगता है हमारे और और ट्राइब के अंदर एक दूसरा जनरल भी यहाँ आने वाला है। हैं जो प्रिंसेस जो होती है, वो आती है मामी के से मतलब गले लग जाती है, वो कहती है, चलो वुकोंग हम लोग शादी कर लेते हैं। हम मामी कहता है, ठीक है। पर लेकिन तभी उसे रियलाइज़ होता है कि क्या शादी प्रिंसेस मेरे साथ। प्रिंसेस उसको कहती है कि वुकोंग अगर हम लोग शादी कर लेते हैं, क्योंकि तुम बहुत ज़्यादा स्मार्ट हो, तुम्हारी स्मार्टनेस और मेरी पावर अगर एक बार मिल जाए और हमारे दस बच्चे पैदा हो जाए, हम अपने जैसे दस बच्चे पैदा कर लें तो हमारे जो ट्राइब है और ट्राइब वो बहुत ज़्यादा तरक्की करेगा। हम एक सोचता है कि क्या दस बच्चे एक साल में, अरे बाप रे, मैं एक को नहीं संभाल पाऊँगा, ये दस की बात करी है और वो भी बहुत सारे पावरफुल बच्चों की, बाप रे मे, मेरी मेरी मैयत निकल जाएगी अगले दिन सुबह। हम देखते हैं जो गाय वाली होती है वो कहती है टेंशन मतलब ब्रदर वुकोंग, हमारे यहाँ पे एक होली स्प्रिंग नाम की होली वाटर है, जिसमें अगर हम ह्यूमंस का सेक्रीफाइस दे, उनका खून दे, तो वो जो वाटर है उसको उससे अगर हम नहाएँ या उससे उसको अगर हम पी लें तो हमारी जो पावर है वो पहले से बहुत बढ़ जाएगी और फिर हम जितना चाहे उतनी बार किसी के साथ भी कर सकते हैं, हमारी पावर भी बढ़ेगी, सामने वाले की पावर भी बढ़ेगी। दूसरी वाली लड़की कहती है हाँ, और वैसे भी जब तुम शादी कर लोगे तो तुम एक मतलब कि क्या बोलते हैं रॉयल फैमिली के एक मेंबर बन जाओगे और तुम्हारी पावर भी बहुत ग्रेट हो जाएगी। हमें कहता है ओ अच्छा होली वाटर, तो ये लोग उन इंसानों को होली वाटर में डालने वाले हैं, मेरे को एक रास्ता मिल गया, चलो इनसे थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन तो मुझे मिल ही चुकी है, चलो ये अच्छा है। मामी कहता है टेंशन मत लो, मैं तुमसे वादा करता हूँ कि मैं तुम्हें खुश रखूँगा। चलो आज ही हम लोग शादी कर लेते हैं। हम देखते हैं जो वुल्फ जो इंपीरियल मास्टर जो होती है वो कहती है बेवकूफ़, तुम अपने आप को समझते क्या हो आखिरकार, प्रिंसेस की अभी तक शादी मतलब कि क्या बोलते हैं, इतनी उम्र भी नहीं आई है कि वो तुमसे शादी कर पाए, समझे ना। तो वैसे भी अब हमारे ट्राइब के अनुसार अगर ये प्रिंसेस तुमसे शादी करना चाहती है तो ये एक प्री मार्शल आर्ट समझे मैरिज होगी, मतलब कि इंगेजमेंट होगी, तुम दोनों एक दूसरे के साथ इंगेज हो जाओगे और तुम दोनों ऐसे हाफ मैरिज हो जाएगी तुम दोनों की। वो अपने अपने कहता है कि यार मैं प्रिंसेस को इस तरह शादी नहीं करने दे सकती यार, मेरा हाथ से थ्रोन चला जाएगा, मुझे नया किंग बनना है, इसके बाप को मार के मेरा सारा किया गया प्लान खराब हो जाएगा। हम एक कहता है एक प्री मैरिज आखिरकार ये क्या होती है, कैसा होता है यार, ये इंपीरियल मास्टर कहना क्या चाहती है। फिर हम देखते हैं अगले दिन जहाँ पे एक बंदा कहता है तो ठीक है, जैसे कि कोर्ट के अनुसार और ट्राइब के रूल के अनुसार जो ये मैरिज जो है ये आप लोगों की मतलब कि अभी हाफ मैरिज है, समझे, आप लोगों को अभी हाफ एक दूसरे के पति पत्नी है। देखते हैं मामी के तैयार होकर आता है, वो लोग कहते हैं वाह मिस्टर वुकोंग आप इस ड्रेस में कितनी कमाल के लग रहे हो यार, लाजवाब। अभी हम देखते हैं उसके आगे मतलब तो मतलब कि छह छह अलग अलग कलर के डब्बे रख दिए जाते हैं, उनमें छेद होता है और उनमें प्रिंसेस की टांगे होती है। और हम देखते हैं जो क्या बोलते हैं वुल्फ वुल्फ वाली जो होती है वो कहती है कि इंपीरियल मास्टर वो कहती है एक्चुअली क्या है ये हमारे ट्राइब का एक मतलब कि एक रूल है, हमारे यहाँ पे क्या बोलते एक रिवाज है, तो तुम्हें अपनी होने वाली वाइफ को मतलब कि प्रिंसेस को तुम्हें इनमें से पहचानना होगा, जिससे तुम प्रिंसेस से शादी करना चाहते हो तो तुम्हें उनको पहचानना होगा कि असली वाली कौन है, क्योंकि इससे हम तुम्हारा सच्चा प्यार पता लगा सकते हैं। वो अपने उन्हें कहती है मैं भी देखती हूँ, ये सब मैंने अरेंज किया है, चलो देखती हूँ आखिरकार तुम कैसे करते हो। मैं कहता है ये कैसे हो सकता है या किसी के टांगे देख के तुम कैसे बता सकते हो कि वो वो पर्सन वही है जिससे तुम प्यार करते हो। हम देखते हैं इंपीरियल मास्टर कहती है इन सबको छोड़ो, तुम अपने घर वापस भाग जाओ, तुम्हारी औकात से ये चीज परे है। वो अपने उन्हें कहती है मैंने विलेज के अंदर यहाँ पे जितनी भी लड़कियां जिनकी टांगे प्रिंसेस की टांगों से मिलती है उन सबको इकट्ठा किया और ये सब कुछ अरेंज किया है। हम हमें कहता है अगर मेरे पास अवेकनिंग पावर नहीं होती तो हाँ अगर ये मेरे को बेवकूफ़ बना दे तो मैं बन ही जाता, पर लेकिन शुक्र है मेरे पास मेरे पास पावर्स है, मतलब कि क्या अवेकनिंग पावर है, जिनमें से मेरे पास एक है basic power, basic awakening power, जिसमें मेरे पास सूंघने की शक्ति भी मेरे पास एकदम अलग ही एक्सट्रीमल लेवल पे है। और मेरे को पहले से प्रिंसेस की जो फ्रेगमेंट है वो मेरे दिमाग में मेरे नाक में चढ़ी हुई है, तो जिसके कारण क्या मैं सूंघ के भी पता लगा सकता हूँ कि मेरी वाली प्रिंसेस कौन है। हम हमें कॉन्सेंट्रेट करने लगता है कि जरा देखें आखिरकार प्रिंसेस के अंदर से थोड़ी थोड़ी सी सी की खुशबू आ रही थी, तो इसके अकॉर्डिंग हम हमें सूंघता है तो उसे कुछ भी पता नहीं चलता कि नहीं नहीं ये भी नहीं है, नहीं नहीं ये भी नहीं है। तभी हम देखते हैं उसको पता चल जाता है कि हाँ ये वाली ये खुशबू ये ये प्रिंसेस की है। तभी हम देखते हैं हम हमें कहता है प्रिंसेस तो तुम मुझे मिल ही गई। ये देखिए वो कहती है वाह तो तुमने तुमने इस टेस्ट को पास कर लिया। हम, हम देखते हैं जो इंपीरियल मास्टर जो थी वो कहती है साले तू सच में एक बंदर ही है ना, साले मेरे को ऐसा क्यों लग रहा है कि तू एक कुत्ता है, साले तूने सूंघ के पता लगा लिया आखिरकार। देखते हैं प्रिंसेस हमारे मेरे के चिपक जाती है, वो कहती है वुकोंग तुम सच में कमाल के हो, अब से तुम मेरे आदमी हो, समझे, अब से तुम मेरे मिस्टर हो। ये सुन के वो कहता है I know मेरी स्किल बहुत ज्यादा पावरफुल है, टेंशन मत लो।
तभी हम देखते हैं वहाँ पे ऊपर बहुत सारी शिप्स दिखती है उन लोगों को। वो लोग कहते हैं, ये तो ह्यूमंस के एयरक्राफ्ट्स हैं यार। देखते हैं वहाँ पे लिन, उसकी माँ, नौकरानी, वो लोग सूट वूट पहन के आ जाते हैं। वो लोग कहते हैं, शेन, हमने तुमको ढूंढ लिया है। देखते हैं वो लोग नीचे उतरते हैं। हम देखते हैं लिन जो होती है, वो कहती है ऑक्स जो है और वो हमारे सिटी के ऊपर बहुत भयंकर तरीके से अटैक कर रहे हैं और हमें पता चला कि वो लोग होली स्प्रिंग नाम के किसी वाटर के अंदर उनको सेक्रीफाइस देने वाले हैं। तो हम लोग यहाँ पे आ गए हैं। हम लोग यहाँ रीफोर्समेंट लेके यहाँ पे आ चुके हैं। देखते हैं प्रिंसेस जो होती है, उसका दिमाग खराब हो जाता है। वो कहती है, आज इतनी बढ़िया मेरी शादी थी और इन्होंने मेरे हस्बैंड को एक बंदर कैसे कहा, इन औरतों का चक्कर क्या है आखिरकार इनके साथ। हम देखते हैं, वो कहती है कि मिस्टर वुकोंग तो आप रियलिटी में एक ह्यूमन है, पर लेकिन आप नाटक कर रहे थे मेरे क्लोज आने के लिए, इंफॉर्मेशन लाने के लिए। और हम देखते हैं उसके ऊपर एक काला साया आ जाता है। ये देखिए वो लोग कहते हैं, अरे नहीं, प्रिंसेस जो है वो वो डार्क यानी कि ब्लैक प्रिंसेस में ट्रांसफॉर्म हो चुकी है, इनका दिमाग खराब हो चुका है। हम देखते हैं वो कहती है, हम देखते हैं प्रिंसेस जो होती है वो कहती है कि जल्द से जल्द जितने भी हमारे बीस्ट जो हैं उन सबको कहो कि एयरक्राफ्ट के ऊपर अटैक करे, ह्यूमंस को पकड़ ले और मिस्टर वुकोंग इनको तो मैं संभाल लूँगी, समझे, और बाकी ह्यूमंस का सेक्रीफाइस देने के लिए तैयार हो। हम देखते हैं वो कहती है कि जल्द से जल्द मंकी को पकड़ लो, जिंदा, एकदम जिंदा, और मैं देखना चाहती हूँ कि इसका ह्यूमन फॉर्म कैसा है। हम देखते हैं लिन जो होती है वो कहती है कि शाओ प्लीज संभल के, यहाँ पे हमें बहुत सारे लोगों को भी बचाना है। हम देखते हैं नौकरानी कहती है कि टेंशन मत लो, मैं और मिस्टर शेन यहाँ पे मतलब कि ऑक्स को संभालते हैं, आप लोग जाके इंसानों को बचाइए। हम देखते हैं जो प्रिंसेस होती है वो मामे के ऊपर बेल्ट से अटैक पे अटैक करी होती है कि तुमने मुझसे झूठ बोला, तुम तुम कमीने हो, तुम, मैंने तुम पे भरोसा किया था। मामे के कहता है प्रिंसेस प्लीज मुझे गलत मत समझो, मेरा कोई बुरा इंटेंशन नहीं था, मैं, मैं, मेरी इसमें गलती है, I know, मैं मानता हूँ, पर फिर भी ये सब कुछ मैं तुम्हें बचाने के लिए कह रहा हूँ। वो कहता है अरे यार ये प्रिंसेस जो है ये ये बहुत ज्यादा जलकुकड़ी है एक नंबर की, यार ये मुझसे सच्चे दिल से प्यार करती है, जिसके कारण क्या ये लिन को देख के बहुत गुस्से में आ चुकी है। अगर मैं इससे फाइट किया तो मैं मारा जाऊंगा क्योंकि ये बहुत ज्यादा पावरफुल है, ये एक अस लेवल की किंग लेवल की बंदी है। तभी हम देखते हैं वहां पे एक गार्ड भागा होता है, वो कहता है हमारे होली स्प्रिंग वाटर के अंदर कुछ आया है, प्लीज जल्दी से आइए प्रिंसेस। वो कहती है ये कैसा हो सकता है, आखिरकार वहां पे तो सिर्फ रॉयल फैमिली के लोग ही जा सकते हैं, वहां होली स्प्रिंग वाटर में आखिरकार कौन आ गया, चलो। हम देखती है प्रिंसेस कहती है अच्छा तो ठीक है टेंशन मत लो, तुम सब लोग मेरे साथ चलो और मिस्टर वुकोंग तुम भी चलोगे, इनको भी हमारे साथ पकड़ के लेके आओ, समझे, और बाकी इंसानों को यहाँ से जाने दो, इंसानों को आज तो यहाँ से जाने दो। वो अपने मन कहती है अगर एक बार मैं इसको अपने साथ लेके चली गई तो मैं इसकी मेमोरी भुला दूंगी और फिर हमेशा इसको अपने पास रखूंगी, इसकी स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा पावरफुल है, ये हमारी ट्राइब के लिए सही रहेगी और फिर मैं एक दिन इंसानों को अपने नीचे दबा लेंगे और फिर हम इस दुनिया पर राज करेंगे। हम देखते हैं हमारा मेकड़ी कहता है, हमारा मेकड़ी कहता है होली स्प्रिंग ओपन हो चुका है, मुझे जल्द से जल्द वहां जाना होगा क्योंकि वहां पे जितने भी इंसान है मुझे उन सबको सेक्रीफाइसिंग से बचाना होगा। तभी हम देखते हैं वहां पे मतलब कि बाई मैंग आता है, हमारा मेकड़ी कहता है बाई मैंग साले तू यहाँ। हम देखते हैं जो वुल्फ जो होती है वो कहती है बाप रे ब्लैक प्रिंसेस वापस आ चुकी है, मुझे मरना होगा, मुझे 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 जीना है, मुझे मरना नहीं है। हम देखते हैं वो कहते हैं शेन कैसे हो, तुमसे मिलके मुझे अच्छा लगा। हम देखते हैं वो पूरे होली वाटर को अपने एक डिवाइस के अंदर कैद कर रहा होता है। ये देखिए प्रिंसेस कहती है कि ये अपने हमारे पूरे होली वाटर को अपने किसी डिवाइस के अंदर कैद करा है। हम देखते हैं वहाँ लिन की माँ आती है, यानी सासू माँ आती है। हम देखते हैं वो कहती है कि बाई मैंग तुम ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा भेजे गए एक एजेंट हो, आर्मी बाहर ही खड़ी है, अपने आप को हमारे हवाले कर दो, सुख पाओगे। देखते हैं मामा कहता है, बिना बकवास के इसको पकड़ लेते हैं, चलो इसको पकड़ते हैं। तभी हम देखते हैं वहाँ पे मतलब कि क्या बोलते हैं मेंटेंस क्लैन के मतलब कि मेंटिस क्लैन के बहुत सारे लोग वहाँ आ जाते हैं। वो लोग कहते हैं, ये तो मेंटिस है, आखिरकार ये लोग इस पानी के अंदर से यहाँ कैसे है, ये बाई मैंग के साथ ऐसे आखिरकार कैसे हैं? हम देखते हैं वो बताता है कि क्या है कि मैंने जो मेंटिस क्लैन के जो बच्चों के जो अंडे जो है वो मैंने इस होली वाटर के अंदर रख दी थी, जिसके कारण ये हैच हो चुके हैं। इनकी स्पीड, इनकी स्ट्रेंथ, इनका स्टेमिना, इनकी इनकी, इनकी एनालाइज एवरीथिंग सब कुछ 98% बढ़ चुका है, समझे? मेरे लिए थोड़ा टाइम बाई करोगे मेरे बच्चों? और हम देखते हैं वो उनके ऊपर अटैक करना शुरू कर देते हैं। हम देखते हैं जो लिन और नौकरानी जो होती है वो कहती है कि हमें मेंटिस क्लैन के लोगों से बचना होगा और हमें उस मशीन को तबाह करना होगा। हम हमें कहता है थंडर लाइटनिंग अभी के अभी। और हम देखते हैं वो प्रिंसेस को एक्चुअली सेव बचा भी रहा होता है। प्रिंसेस कहती है कि ये मेंटिस क्लैन के लोग बहुत इंटेलिजेंट और बहुत पावरफुल होते हैं, इनकी इनकी खास ताकत होती है इनकी स्पीड और इनके शार्प हैंड। पर आखिरकार ये बाई मैंग यहाँ आया कैसे, ये इसने ये ये पानी के अंदर ये अंडे कैसे रखे? और वो हमारे मेकटर को देख के कहती है सच में मिस्टर वुकोंग अभी भी मुझसे प्यार करते हैं, मेरी परवाह करते हैं, तभी तो ये मुझे बचाने आए हैं। देखते हैं हमारे मेन की सासू माँ जो होती है वो बाई मैंग के ऊपर अटैक कर रही होती है कि मुझे तुम्हें जिंदा वापस लेके आना है, तुम सुपरवाइजर तुम सुपीरियर्स को जो जवाब दोगी उसका मैं इंतजार करूंगी। हम देखते हैं मशीन कहता है 80% होली वाटर जो है वो आ चुका है, अब आपकी पावर बढ़ चुकी है। हम देखते हैं वो कहता है अच्छा चलो अब देखते हैं कि आखिरकार इस फाइट में और क्या होता है अगर मैं इस फाइट में होली वाटर को भी ऐड कर दूं। हम देखते हैं वो होली वाटर से उनको मतलब कि मेंटिस क्लैन के लोगों को पावर देता है, उनके अंदर इवोल्यूशन होना शुरू हो जाता है। वो कहता है चलो अब इसके कारण होली वाटर के कारण इनका इवोल्यूशन हो चुका है, अब ये स्टेज वन के मेंटिस बन चुके हैं। वो कहता है ये स्टेज वन के मेंटिस बन चुके हैं और इनके जो ग्रुप है ये बहुत ज्यादा पावरफुल है, मुझे नहीं लगता कि अब तुम में से कोई भी इनको हार रहा पाएगा क्या। हम देखते हैं जो मेंटिस जो होती है वो इवोल्यूशन हुई हुई वो हमारे मेन कैरेक्टर और बाकी सबके ऊपर अटैक करते हैं, पर वो लोग मतलब कि अपने ऊपर एक शील्ड लगा लेते हैं। हम देखते हैं सासू माँ कहते हैं ये बहुत सारे एग बॉम्ब्स है जो कि बहुत ज्यादा पावरफुल है, जरा संभल के रहना। हमारा मेन कहता है ये जो जायंट मतलब कि क्या बोलते हैं मेंटिस जो है जो कि इवॉल्व हो चुकी है, ये इसने बस मात्र 10 सेकंड में 108 अंडे से हमारे ऊपर अटैक किया है, जो कि एक बॉम्ब एग है, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है, हमें कोई रास्ता ढूंढना होगा जिससे हम इसको हरा पाए। हम एक कहता है हमारा मेन कहता है लिन मिसेस मिस्टर कमांडर मतलब कि मिसेस कमांडर, वो कहती है वो कहता है कि तुम लोग अपनी माइंड पावर का इस्तेमाल करो, इन एग्स को इनके ऊपर वापस फेंको, शियो तुम कोई अपॉर्चुनिटी ढूंढो जिससे हम इसके ऊपर अटैक कर सकें। हम देखते हैं वो लोग उसके अटैक को वापस मतलब कि उसके अटैक्स को वापस उसी की तरह रिफ्लेक्ट कर देते हैं। हम देखते हैं शियो जो होती है वो आगे बढ़ती है, हम देखते हैं नहीं धुएं में वहां पे कुछ है, और हम देखते हैं शियो के ऊपर एक हाथ से अटैक आता है और हम देखते हैं जो मेंटस जो होती है उसके ऊपर अटैक करने वाली होती है, पर लेकिन हमारा मेन उसे बचा लेता है, पर लेकिन हमारा मेन को वो पकड़ लेती है। हमारा मेन कहता है अरे मैया बच गया। हम देखते हैं वो जो मेंटस होती है वो कहते हैं इस बार तो तुमने मेरे पे अटैक कर ही लिया था, पर लेकिन मैं बच गई थी। हम देखते हैं मेंटस जो होती है वो हमारे सीईओ के ऊपर भी अटैक करती है, नौकरानी के ऊपर भी अटैक करती है। हमारा मेन कहता है जरा संभल के इसके पॉइजन इसके इसके अंदर पॉइजन भी है। हम देखते हैं जो शियो को अटैक लग जाता है और हमारे मेन उसके चपेट में आ जाता है। वो कहता है हमें उन दोनों को बचाना होगा। हम देखते हैं तभी उन दोनों के पीछे क्या बोलते हैं, वो बाई मेंग आ जाता है। हमारे मेन कहता है कमांडर लीन जरा संभल के पीछे देखो। हम देखते हैं उनके पीछे से एक अटैक आ रहा होता है। वो लोग कहते हैं ये तो बाई मेंग है। और हम देखते हैं बाई मेंग का एक हाथ जो होता है वो मेंटस के हाथ जैसा होता है। वो कहते हैं क्या क्या बाई मेंग कोई ह्यूमन नहीं है? हम देखते हैं वो उस रेड वाले बड़े वाले बीटल पे आ जाता है। वो कहता है शेंग एक बढ़िया एक्सपेरिमेंटल सब्जेक्ट है और ये जो लड़की जो है इसकी फिजिक्स भी बड़ी अच्छी है, ये बाकी ऑर्डिनरी लोगों से अच्छे हैं, चलो इनको अपने साथ ले लो। हम देखते हैं बाई मैंग जो होता है वो लिन को भी ले लेता है। वो कहता है ये लड़की भी बड़ी कमाल की है, मुझे ये भी चाहिए, इसलिए मैं इसको भी अपने साथ लेके जा रहा हूँ। हम देखते हैं वहाँ पे कुछ देर बाद देखते हैं प्रिंसेस कहती है कि वो कमीना उसने पूरे क्या बोलते हैं होली वाटर को ड्राई कर दिया और वो मिस्टर वू कोंग को और बाकी लोगों को वो अपने साथ लेके चला गया, अब मैं क्या करूँ। हम देखते हैं जो सासुमा जो होती है वो कहती है कि मैं एक प्रपोजल रखना चाहती हूँ तुम्हारे साथ, क्यों ना हम लोग इस समय एक बार टेम्परली टीम बन के काम करें बाई मैंग को हराने के लिए। हम देखते हैं वो इस चीज़ के लिए मान जाती है कि ठीक है, हमारा जो और क्लैन जो है वो और ह्यूमन क्लैन दोनों अभी फिलहाल टेम्परली एक साथ है, क्योंकि हम लोगों को होली वाटर को बचाना है, मिस्टर वू कोंग को भी बचाना है, हमारे किंगडम को भी बचाना है। वो अपने मम्मी कहती है जैसे ही होली वाटर आ जाएगा उसके बाद मैं इन लोगों को, इन सारे इंसानों को छोड़ दूंगी और मिस्टर वू कोंग को अपने पास ही रखूंगी, इनके साथ नहीं जाने दूंगी। फिर हम देखते हैं मतलब कि बाई मैंग के एरिया का सीन जहाँ पे मामी उन लोगों को एक कमरे में बंद रखा होता है। बाई मैंग कहता है टेंशन मत लो, जल्द ही मैं तुम्हारे पर एक्सपेरिमेंटल सब्जेक्ट करूंगा, पर तक इन वुमेन्स को मैं तुम्हारे पास यहीं कैद रखूंगा और जैसे ही सब्जेक्ट पूरा आएगा इनको जाने दूंगा। वो हमारे कहता साला कमीना, आखिरकार मुझे कोई रास्ता ढूंढना होगा कि आखिरकार मैं शियो को ट्रीट कर पाऊँ यार, इसका इलाज कर पाऊँ। हम्म, हम देखते हैं लिन कहती है कि शियो की जो कंडीशन है वो बहुत बेकार होती जा रही है। हमारे कहता टेंशन मत लो, इसके चेस्ट के ऊपर जो घाव है उसके अंदर पॉइजन है जो कि मेंटस का है, मुझे मुझे इसे हील करना होगा अभी के अभी। हमारे कहते शियो को देख के नौकरानी देख के कहता है कि इसको इंटरनली और आउटली दोनों तरफ से बहुत भयंकर तरीके से चोट लगी है, इसके अंदर इंटरनल ऑर्गन्स जो है वो भी खराब हो चुके हैं, यानी कि वो भी मतलब बहुत बुरी से डैमेज है, तो मुझे जल्द से जल्द करके अपनी पावर का इस्तेमाल करके इसे ठीक करना होगा इससे पहले कि ज़्यादा देर हो जाए। हमें कहता है कि मेरे को मेरी जो विल पावर जो है वो पहले से भी अब कहीं ज़्यादा पावरफुल बन चुकी है, इंप्रूव हो चुकी है, तो मुझे सबसे पहले इसकी ब्लीडिंग को रोकना होगा, उसके बाद इसकी हड्डियों को मुझे हील करना होगा, उसके बाद इसके इंटरनल ऑर्गन्स को मुझे हील करना होगा, उसके बाद पॉइजन को मुझे मतलब कि डिपोजन करना होगा, उसके बाद मुझे पूरी तरीके से इसे हील करना होगा, बहुत काम है मुझे करना होगा। हम देखते हैं उसको हील करना शुरू कर देता है। हम देखते हैं उसको हील होता हुआ देख वो हील हो रही होती है और हम देखते हैं वो अपने पास्ट में होती है। वो बताती है कि जब मैं छोटी थी तो मेरे पेरेंट्स ने मुझे मतलब कि हमारी खराब कंडीशन होने के कारण मतलब कि मुझे छोड़ दिया था, जिसके कारण मेरे फ्यूचर में कुछ नहीं हो सकता था। मेरा अवेकनिंग पॉइंट जो है वो भी बहुत मतलब कि कम था, जिसके कारण क्या मैं एक यूजलेस थी। वो मैं मैं सड़क पर रो रही थी, पर लेकिन तभी वहाँ पे एक बच्ची आई थी जिसका नाम था लिन शिंकिंग, जो कि यंग लेडी थी। और फिर धीरे धीरे उन्होंने मुझे अपनी नौकरानी बना लिया और मैं लिन मेंशन के अंदर रहने लगी उनके साथ और मैं यंग मिस की पर्सनल मेड बन गई। मैं हमेशा उनको, मैंने डिसाइड किया कि मैं हमेशा मिस लिन को प्रोटेक्ट करूंगी, पर लेकिन तभी मेरी मुलाकात हुई थी मिस शेन, मिस्टर शेन से। यंग लेडी जो है मतलब कि मिस लिन, वो बहुत ज़्यादा एकदम soft hearted and kind hearted person है और मिस्टर लिन भी, मिस्टर शेन भी बहुत ज़्यादा काइंड हार्टेड पर्सन है। उन्होंने भी मेरी हमेशा मदद की थी, तो मैंने हमेशा अपने आप से वादा किया कि मैं इन दोनों को हमेशा प्रोटेक्ट करूंगी और मिस्टर शेन की जितनी हो सके उतनी मैं मदद करने की कोशिश करूंगी, चाहे वो कल्टीवेशन में हो या फिर चाहे कैसे भी क्यों ना हो। हम देखते हैं हम देखते हैं शियो को होश आने लगता है। हम देखते हैं वो लोग कहते हैं कि वाह, क्या बात है, इसको होश आ रहा है। मामी कहते उसे अपने गले से लगा लेता है। वो कहता है, मुझे लगा मैंने तुम्हें खो दिया। वो कहता है, टेंशन मत लो, मैं कहीं नहीं जाऊँगी। आपका शुक्रिया कि आपने मुझे बचा लिया। हमारे कहता है, टेंशन क्यों ले रही हो? मैं हूँ ना। हम कहते हैं, मैंने तुम्हें हिल कर दिया, अब घबराने की ज़रूरत नहीं है, अब हम सेफ़ है। तभी हम देखते हैं उसकी जो विल पावर जो है माइंड पावर उसमें कुछ होने लगता है। हम देखते हैं, ये देखिए वो कहती है कि लगता है भाई मैं कोई एक्सपेरिमेंट कर रहा है, तुम ठीक हो ना, आखिरकार तुम्हें क्या हो रहा है? वो कहता है, मुझे नहीं पता, पर भाई भाई मैं कुछ करने की कोशिश कर रहा है, होली वाटर से मेरे सेंसेस मुझे बता रहे हैं, मैं मैं ज़रा देखने की कोशिश करता हूँ। हम अपनी विल की पावर से देखने की कोशिश करता है कि भाई मैं कुछ कर रहा होता है। उसने दो बीस्ट को चैम्बर्स के अंदर कैद किया होता है और फिर वो मशीन को शुरू करता है, जिससे हम देखते हैं दोनों बीस्ट जो है वो आपस में मर्ज होना शुरू हो जाते हैं और हम देखते हैं वो दोनों एक क्या बोलते हैं हाइब्रिड बीस्ट बन जाते हैं फ्यूज्ड हाइब्रिड बीस्ट हम देखते हैं भाई मैं को भी इस बारे में पता चल जाता है कि हमारे उसे देख रहा होता है और वो उसके ऊपर अटैक करता है कि तुम मुझे इस तरह नहीं देख सकते, मेरे एक्सपेरिमेंट में तुम पे भी करूँगा। और हमारे कहता है उसे पता चल चुका है कि मैंने उसे देखा, पर लेकिन उसने दो बीस्ट की बॉडी को एक एक्सपेरिमेंट सब्जेक्ट प्रोजेक्ट के अंदर रखा, जिससे उसने उन दोनों को फ्यूज कर दिया है। अब वो बहुत ज़्यादा पावरफुल म्यूटेटेड बीस्ट बन चुका है, बोले तो बहुत ज़्यादा। हमारे कहता है अब मुझे पता चल चुका है ये एक पागल साइंटिस्ट है जिसने ह्यूमंस और ऑर्क्स और जितनी भी म्यूटेटेड बीस्ट है उन सबको पकड़ के उनके ऊपर एक्सपेरिमेंट किया है। ये एक नंबर का पागल है, इसने ये सब कुछ किया है जो कि मिलिट्री को बिना बताए ये सब कुछ किया है। हमें मिलिट्री को जाके इन सब चीज़ों के बारे में बताना होगा। तभी हम देखते हैं उनके आगे खूबसूरत सी औरत आती है, पर औरत नहीं एक्चुअली मेंटस होती है। मेंटस क्वीन की यहाँ की मतलब कि मेंटस क्लैन की रानी होती है, गार्डियन भी होती है। मामी कहते हैं बाप रे, आखिरकार ये क्या चीज़ है? कहती है मैं क्या हूँ, मैं क्या चीज़ हूँ, मैं एक सुप्रीम क्वीन हूँ मेंटेस मेंटेस क्लैन की। और बाइंग मैंग ने हमसे वादा किया था कि वो हमारे मेंटेस क्लैन की मदद करेगा होली स्प्रिंग वाटर से इसको एक्सचेंज करके। तो मुझे वो और तुम्हारे और क्लैन के लोगों को उन सबको बाई मैंग के हाथों देना है जिससे हमारी पावर भी बढ़ेगी। हमारे कहता है टेंशन मतलब तुम लोग जाओ, मैं तो ऐसे डील करता हूँ। हमारे कहता अपनी इलेक्ट्रिक पावर से उसके ऊपर अटैक करता है। वो कहता है जरा संभल के, मैं जो हूँ वो एक बी लेवल की मतलब कि एक लीडर लेवल की एक क्वीन हूँ। वो देखती है, वो कहती है वाह, एक आदमी जो कि दो औरतों के लिए अपनी जान देने के लिए तैयार है, मैं एडमायर करती हूँ, तुम्हारा प्यार सच में बहुत ज़्यादा पावरफुल है। पर देखते हैं ज़रा अगर आज रात तुम मेरे साथ होते हो तो देखते हैं कि तुम क्या कब तक टिक पाते हो मेरे सामने। हम देखते हैं वो उसके ऊपर अपनी लार्वा से अटैक करती है। वो कहता है अरे बाप रे, ये तो लार्वा है या क्या है, एसिड है, बाप रे, भगाओ भगाओ, हु हु थ्रुर। हम देखते हैं वो कहती है वाह, मैं मान गई तुम्हारी फिजिक्स, तुम्हारी बॉडी लाजवाब है, आज रात अब तुम मेरे हो, तुम्हारी सारी पावर मैं चूज की एक बच्चे को अपने अंदर तैयार करूंगी और जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल होगा, हमारा एवोल्यूशनरी स्टेज बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। और वो उसको किस करती है। हम हमें कहते हैं बाप रे, अरे बाप रे, बड़ा गंदा स्वाद है। हम देखते हैं वो कहती है वाह, सच में एक ह्यूमन को किस करना और किस इस प्रकार से करना कितना कमाल का है। आह, पर लेकिन तुम अब बढ़ने वाले हो क्योंकि तुम्हारी पावर में सोख सोख के तुम्हारे अंदर मैं पॉइजन डालूंगी। हम देखते हैं वो इसके अंदर पॉइजन डाल रही होती है। हम हमें कहते हैं बाप रे, ये कितनी बदबूदार, इसका मुंह बड़ा बांस रहा है, बाप रे।
ये तो मुझे पॉइजन दे रही है। तभी हम देखते हैं हमारे मेन के शरीर के अंदर रियलिटी में जो पॉइजन होता है, जो डीमन क्वीन ने उसको दिया होता है, वो पॉइजन वापस उस क्वीन को जाके लगता है। वो कहती है, बाप रे, तुम्हारे अंदर तो ऑलरेडी पॉइजन है। आ ये मेरे पॉइजन को डिटॉक्सिक कर रहा है। हम देखते हैं उसका पॉइजन वापस उसके ऊपर जाके लगता है। हम हमें कहते हैं, शुक्र है कि मेरे अंदर पहले से पॉइजन था, जिसके कारण क्या है, ये उल्टा इसके ऊपर जाके असर कर गया। हम देखते हैं लिन जो होती है, उसको भयंकर एक्सट्रीम लेवल का गुस्सा आता है। वो कहती है, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई आखिरकार ये करने की? हमारे के बड़ा घबरा जाता है। वो जाती है और सीधी वो जो मतलब कि मेंटिस क्वीन जो होती है, उसके पिछवाड़े पे लात मारी होती है कि तेरी हिम्मत कैसे हुई मेरे हस्बैंड को छूने की? वो मेरा बाबू है, उसके ऊपर से मेरा अधिकार है, उसके होड, उसका लैंड, उसका एवरीथिंग सब कुछ मेरा है, समझे? एवरीथिंग सब कुछ मेरा, तो तेरा कोई अधिकार नहीं है। हम हमें कहता है, शुक्र है कि बाप रे, इसको सिर्फ़ मेंटिस क्वीन के बारे में पता है कि अभी कभी ये मेंटिस क्वीन को इस तरह मार रही है। मैं सोच रहा हूँ अगर इसको डीमन क्वीन के बारे में पता चलेगा कि मैंने तो उसके साथ सोच चुका हूँ, ये मेरे प्राण निकाल लेगी। तभी हम देखते हैं जैसे ही वो जा रहे होते हैं, तभी हम देखते हैं उनके आगे बाई मैंग आ जाता है। वो कहता है सच्ची सरप्राइजिंग थिंग शेंग, मैंने कभी नहीं सोचा था कि तुम इतने ज़्यादा पावरफुल हो गए, तुम्हारी अवेकनिंग पावर बहुत ज़्यादा है, तुमने सच में मेंटिस क्वीन को भी हरा दिया, तुम सच में बहुत ज़्यादा ह्यूमन, बहुत ज़्यादा पावरफुल ह्यूमन हो। हम दोनों साथ मिलकर काम क्यों नहीं करते? हम लोग ह्यूमन रेस के ऊपर राज करेंगे मेरे दोस्त, चलो हम लोग साथ मिलकर काम करते हैं। मामी कहता है कि बाय मैंग, मुझे नहीं पता कि आखिरकार तुम्हें क्या चाहिए, पर मैं इस चीज़ को हैंडल करता हूँ, समझे? लिन तुम यहाँ से जाओ। हम देते लिन कहती है कि बिल्कुल भी नहीं ब्रदर शेंग, मैं तुम्हें यहाँ से छोड़ के बिल्कुल नहीं जाऊँगी। मैं आखिरकार इसको दिखाना चाहती हूँ कि मैं भी बहुत ज़्यादा पावरफुल हूँ, हमारी लिन फैमिली भी बहुत ज़्यादा पावरफुल है। हम देते बाई मैंग कहता है क्या बात है, क्या बात है, सच में what a touching loving scene. Bai Meng कहता है कि अरे यार यंग लेडी, वो भी लिन फैमिली, इतनी बड़ी और इतनी अमीर फैमिली की लड़की, एक शेन जैसे स्लम एरिया के लड़के से प्यार कर बैठी, ये सच में प्यार अंधा होता है, आज सच में मैंने देख ही लिया। <laughs> पर लेकिन तुम लोगों को क्या सच में लगता है कि तुम लोग मिले इंसिडेंटली? क्या तुम लोगों के बीच में प्यार हुआ इंसिडेंटली? बिल्कुल भी नहीं, ये सब कुछ मेरा किया धरा है, ये सब कुछ मेरी ही प्लानिंग थी कि तुम लोग मिलोगे। ये सुन के हमारा शेन कहता है भाई मैं आखिरकार तुम कहना क्या चाहते हो? वो बताता है कि क्योंकि तुम, मुझे पता था तुम्हारे पेरेंट्स के बारे में कि तुम्हारे पेरेंट्स क्या है, एक्चुअली वो लोग एक, एक सीक्रेट असैसिनेशन फैमिली से बिलोंग करते हैं जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल है। तो मेरा इंटरेस्ट बढ़ गया और फिर मुझे धीरे धीरे अवेकनिंग ब्लड लाइन के बारे में पता चला, पर लेकिन मैंने इन सब चीज़ों के बारे में बिल्कुल भी के ऑर्गेनाइजेशन को बिल्कुल भी पता भी नहीं लगने दी, भनक भी नहीं लगने दी। और मैं इंतजार करता रहा था कि कब, कि कब तुम अपनी अवेकनिंग पावर जगाओगे, पर मैंने देखा कि तुम्हारी अवेकनिंग पावर तो जाग ही नहीं रही। तो फिर मुझे एक चांस मिला, मुझे पता चला लिन फैमिली की एक सीक्रेट टेक्निक के बारे में, एक स्किल के बारे में, जिसमें वो अपनी पावर को शेयर कर सकते हैं डुअल कल्टीवेशन द्वारा, जिससे उनकी पावर उनके अपोनेंट और साथ में जो जिसके पार्टनर की पावर है उन दोनों की पावर भी बढ़ेगी, और जिससे वो बंदा जो कि कल्टीवेशन कर रहा है दोनों की पावर हद से ज़्यादा बढ़ेगी। और फिर मैंने मुझे पता चला लिन शिंकी के बारे में कि ये लिन फैमिली की है, इसके पास ब्लड लाइन में है उस तरीके का। और फिर मैंने इसको तुम्हारे बारे में इनडायरेक्टली ऐसा सबूत दिया और इसको तुमसे प्यार रहा और ये आई तुम्हारे पीछे पीछे, सब कुछ मेरे प्लान के अकॉर्डिंग चल रहा है। बट रियली पर मुझे सच में ऐसा लग रहा था कि अभी भी तुम दोनों के बीच में प्यार वो वाला अब तक नहीं आया है जिसमें तुम लोग वो सब कुछ कर सको। सो मैंने ड्यूक को भेजा मैंने ड्यूक को जानबूझ के तुम्हारा दोस्त बनाया और फिर ड्यूक को ही मैंने सब कुछ करने को कहा। ड्यूक ने तुम्हें वो सब किया और देखो, तुम बाद में खतरे में पड़े और एक्चुअली मिस लिन वहाँ आ गई तुम्हें बचाने के लिए अनएक्सपेक्टली अनइमेजिनेबली <laughs> पर लेकिन फिर भी मुझे भी शक था, पर फिर भी मुझे शक था कि आखिरकार तुम लोगों के बीच में अभी भी नहीं होगा। तुम लोगों ने वैसे पावर शेयर की थी एक साथ करके, पर उस हिसाब से नहीं। रियली में मतलब कि बॉडी टचिंग बिल्कुल भी नहीं। तो मुझे बहुत डिसअपॉइंटमेंट फील हुई, पर लेकिन मुझे बिल्कुल नहीं लगा था लिन फैमिली की इतनी बड़ी बेटी तुम्हारे साथ वो सब कुछ भी कर लेगी। ये सच में मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा। हमारे कहता मुझे तुम पे बहुत ज़्यादा गुस्सा आ रहा तुम्हें क्या ये सब कुछ करते हुए शर्म नहीं आई थी? तुम एक रिच फैमिली की इनोसेंट लड़की के साथ ये सब कुछ तुमने किया, तुमने आखिरकार ऐसा क्यों किया? वो कहता है, मैंने किया, तभी तो जाके तुम्हारे और उनके बीच में प्यार बढ़ा और तुम अवेकनर बने, समझे? पर लेकिन मेन फ़र्क तो ये पड़ता है कि मैं हूँ अब असली तुम्हारा माता पिता जिसने तुम्हें रीबॉर्न किया, समझे? तुम एक यूजलेस कचरे की तरह मर जाते, पर लेकिन मैं हूँ जिसने तुम्हें ताकत बनाया, मैं हूँ जिसने तुम्हारी ब्लड लाइन को, तुम्हारी फैमिली ब्लड लाइन को अवेक किया। एवरीथिंग तुम्हारा मैं हूँ, तुम्हें तो मेरा मतलब कि शुक्रगुजार होना चाहिए था शेंग। लेकिन मामे बिना किसी बकवास की उसके पास से गुजर जाता है और उसका घोड़ा काट देता है। वो कहता है कि अपनी बकवास बंद कर, समझे ना आखिरकार तू आखिरकार इन सब के साथ करना क्या चाहता है। पर लेकिन तभी मामे को रियलाइज़ होता है कि उसने एक्चुअली उसका कुछ भी नहीं कटा। हमारे कहता है, एक मिनट, इसका तो कुछ भी नहीं कटा, मेरी टेक्निक फेल कैसे हो गई? देते हैं, वो इवोल्व हो होता है। वो कहता है कि शेन, मुझे तुम्हारी टेक्निक के बारे में ऑलरेडी पता था, तो तुम्हें क्या लगता है कि मैं लड़का बने रहता? मैंने अपने आप को मर्ज कर लिया, अपना जेंडर ट्रांसजेंडर कर लिया, जिससे मैंने अपना जेंडर चेंज कर लिया और मैं लड़की में बदल गया। <laughs> मैंने लिजार्ड और क्या बोलते हैं, जो वॉर्म जो है मतलब कि कीड़े, उनके साथ अपने आप को मर्ज कर लिया और देखो मैं एक लड़की बन गया। हमारे कहता है, बाप रे, कितना भद्दा, कितना बेकार लग रहा है ये। हम देखते हैं उसने हमारे शेन को पकड़ के रखा होता है। मिस लीन ऊपर थी कि वो कहती है तुम मुझे अंडरस्टिमेट मत करो, मेरे छोड़ो मेरे शेन को। हम देखते हैं वो अपनी एनर्जी सोर्स से उसके ऊपर अटैक करती है, उसके उन टेंटिकल्स को काट देती है। हमारे कहते हैं क्या बात है, तुमने सच में कमाल का किया। पर लेकिन तभी हम देखते हैं भाई कहता है तुम लोगों को क्या लगता है, तुमने मेरे टेंटिकल्स में जो मेरे दिल थे तुमने उनको काट दिया तो तुम मुझे मार दोगे। ये एक्चुअली मैं बता दूँ, लिजार्ड और क्या बोलते हैं ये वोम जो है इनके आठ दिल होते हैं, समझे? और तुम्हें क्या लगता है कि मेरे पास नहीं है? ये देखो मेरे पास भी दिल है, मैंने मेरे शरीर के अंदर आठ दिल है, समझे? आठ, यानी कि एब्सोल्युटली मैं इमोर्टल बन चुका हूँ, मुझे कोई नहीं हरा सकता। हम देखते हैं वो लिन को भी पकड़ लेता है बड़ा अजीब तरीके से। वो कहता है कि अब तुम इसको बचा के दिखाओ। हम देखते हैं लिन कहती है शेन मैं इसे ज्यादा देर तक कंट्रोल नहीं कर सकती। हमामे का डर आता है और बाइक के ऊपर अटैक करता है। हमामे कहता है बाप रे, इसके पास बहुत हीलिंग पावर है, पर भले मेरे पास भी ज़ॉम्बीज की हीलिंग पावर, मैं भी इमोर्टल हूँ, पर फिर भी आ, मैं इसकी स्पीड को, इसकी पावर को नहीं मैच कर पा रहा। मुझे एक ही बार में इसके आठों के आठों दिल काटने होंगे। हम देखते हैं वो कहता है कि शेन मेरे साथ मर्ज हो जाओ, हम दोनों मिलकर एक नई पावरफुल आर्मी क्रिएट करेंगे। कहता है लिन मैंने एक टेक्निक ढूंढी है, मेरे को एक रास्ता मिल गया। सबसे पहले तुम्हें इसके चंगुल से बचना होगा और हमारे पास उसके पास सिर्फ दस सेकंड रहेंगे। हमें दस सेकंड के अंदर अंदर इसके आठों के आठों दिल, हमें इसके आठों के आठों दिल हमें डिस्ट्रॉय करने होंगे। मेरे को एक टेक्निक पता है, मुझे उसमें तुम्हारी मदद चाहिए। ये सुन के वो कहती है, टेंशन मत लो, मैं टाइम बाई करने की कोशिश करती हूँ, मेरे पास जो लेवल है उसके उसके बराबर कोई नहीं। हम देखते हैं वो अपनी पावर का इस्तेमाल करती है, अपनी मेंटल पावर का, जिससे वो वहाँ पे हवा और क्या बोलते हैं, रेत को कंट्रोल करती है। ये देख के वो कहता है, वाह, रेत को कंट्रोल और हवा को भी कंट्रोल कर पा रही हो। हम कहते हैं, वाह, क्या बात है, मुझे लगा नहीं था कि मेरी बाबू इतनी ज़्यादा पावरफुल है यार, सच में इसने तो अपनी माइंड कंट्रोलिंग टेक्निक से इसने हवा और रेत दोनों को कंट्रोल कर लिया, सच में इसके बराबर कोई नहीं है। हम देखते हैं वो कहती है, शेन, मैं इसे ज़्यादा देर तक नहीं रोक पाऊँगी, मैं अपना अल्टीमेट मूव कर रही हूँ, प्लीज़ तुम्हें इसको जल्द से जल्द करना होगा। वो कहता है, तुम चाहे कुछ भी क्यों ना कर लो, मुझे नहीं रोक सकते, मैं इमोर्टल हूँ। हमारा मेकर आता है, नौकरानी को पकड़ता है, नौकरानी कहती है, मिस्टर शेन, आखिरकार आप ये क्या कर रहे हैं, आपको फाइट में आना चाहिए, मेरे पास क्यों आए हैं? वो कहता है, प्लीज़ मुझे, मैं जानता हूँ कि मैं इस वक्त क्या कर रहा हूँ, प्लीज़ इस वक्त इस वक्त मुझे तुम्हारी ज़रूरत है, तुम्हारी पावर की। ये सुन के वो कहती है, ठीक है तो और हम देखते हैं वो वहाँ पे हमारा शेन उसको ऊपर करके खड़ा हो जाता है। वो कहता है, ठीक है, अब तैयार हो जाओ। हम देखते हैं वो कहती है, अभी और हम देखते हैं वो उसके साथ करना शुरू कर देता है। वो कहती है, मैं अपनी एनर्जी आपके अंदर ट्रांसलेट कर रही हूँ। और हम देखते हैं बाद में वहाँ पे एक जोरदार अटैक होता है। हम देखते हैं लिन और जो बाई मैंग जो होते हैं दोनों अभी भी फाइट कर रहे होते हैं। हम देखते हैं बाई मैंग की छाती में छेद हो जाता है। बाई मैंग कहता है, इम्पॉसिबल, इसने मेरे सारे दिल, इसने मेरे सारे दिल तबाह कर दिए। देखते लिन उसके पास आती है, वो कहती है, बाई मैंग, मैं अपनी मोम को यानी कि कमांडर को इन्फॉर्म करी हूँ इन सब के बारे में, और तुम चुपचाप हमें बता दो कि तुम्हारा रिलेशनशिप क्या है प्रोजेक्ट ऑर्गेनाइजेशन के के साथ। लेकिन तभी हम देखते हैं बाई मैंग अपने हाथ से इंजेक्शन अपने अंदर ठोकता है। मामा कहता है, संभल के, इसके अंदर से बहुत खतरनाक लेवल की हिट निकल रही है। और हम देखते हैं वो एक मतलब कि क्या बोलते हैं व्हाइट फ्लेम फोक्स के अंदर ट्रांसफॉर्म हो जाता है। हम कहते हैं, बाप रे, इसका पोटेंशियल पॉइंट बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, ये ब्रेक थ्रू कर चुका है, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल बन चुका है। बोलो तो ये बहुत ज़्यादा, ये एवोल्यूशनरी स्टेज के टू पे पहुँच चुका है, सेकंड एवोल्यूशनरी स्टेज पे पहुँच चुका है। अब ये फिर से मुझे नहीं लगता कि कभी ह्यूमन बन पाएगा क्या। मामा कहता है, लिन तुम आराम करो, मैं जरा इसे संभालता हूँ। वो अपने मन में कहता है कि नहीं, मैं इस तरह से इसको चलने नहीं दे सकता, इसकी एनर्जी बहुत ज़्यादा है, मुझे अगर यहाँ पर रीफोर्समेंट यहाँ आ जाती है तो हमारे लिए एक बहुत फ़ायदा रहेगा। और लगता है अब मुझे उसे बुलाना ही होगा। वो कहता है, मेरी प्यार जरा यहाँ आओ मेरे बाबू। और हम देखते हैं वो डीमन किंग को बुला लेता है। हम देखते हैं हमारा मेकड़ी कहता है, मेरी मेरी जान, क्या तुम मेरी मदद कर सकती हो? ये जो बंदा है ये स्टेज टू का है, क्या तुम मेरी मदद करोगी? ये एक फोक्स है, प्लीज। ये सुन के हम देखते हैं जो लिंज होती है वो कहती है, ब्रदर शेन, आखिरकार ये लड़की कौन है, तुम इसे कैसे जानते हो? हम देखते हैं डीमन क्वीन होती है वो कहती कभी नहीं, इसके अंदर से बहुत गंदी बदबू आ रही है, मैं तुम्हें यहाँ से लेके जा रही हूँ, इतनी गंदी बदबू में मैं तुम्हें यहाँ नहीं रहने दे सकती, और मैं इसके पास गई तो मैं गंदी हो जाऊँगी और फिर तुम्हें मेरे साथ करने में मजा भी नहीं आएगा। हम कहते हैं ये सब बकवास बातें यहाँ करना जरूरी था का। तभी हम देखते हैं जो फॉक्स जो होती है वो अपनी फायर से उसके ऊपर अटैक करता है। वो कहता है क्या बात है, एक ज़ोंबी क्वीन जो कि एक, एक सेकंड स्टेज एवोल्यूशनरी है, तुमने उसकी मतलब कि पाव का इस्तेमाल कर रहे हो, उसे यहाँ समन किया, क्या बात है, यानी तुमने इसके बीच में भी एक कॉन्ट्रैक्ट कर लिया है, अब तो मुझमें तुम्हारे अंदर बहुत इंटरेस्ट आने लगा है। हम देखते हैं डीमन किंग उसको, डीमन क्वीन उसको दूर करती है कि मुझसे दूर है और मेरे बाबू से भी। हम देखते हैं वो कहती है कि मेरी बात ध्यान से सुनो, इस बॉडी के अंदर मतलब कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं है क्योंकि तुमने पहले भी इसका इस्तेमाल किया और ये जो बंदा है ये भी बहुत ज़्यादा पावरफुल है, तो इससे लड़ने में थोड़ा मुश्किल होगी, हमें एक ही बार में इसको मारना होगा। हम कहते हैं I know, पर लेकिन इसकी जो फ्लेम जो है वो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, वो तो बहुत ज़्यादा पहले से भी कहता इसके पास गया तो मैं मर जाऊंगा। वो कहते हैं टेंशन मतलब मेरी ये लो मेरी प्रोटेक्शन शील्ड, और हम देखते हैं उसकी भी शील्ड बना के उसे उसकी तरफ थ्रो करती है। हम देखते हैं जो फोक्स जो होता है भाई मैं वो कहता है आ जाओ देखते हैं कि तुम क्या ही कर पाओगे। हम कहता है मुझे इसे जल्द से जल्द पकड़ना होगा। हम अपने मन में कहता है, हम अपने मन में कहता है ये बॉडी बाहर से इसकी ठंडी है पर लेकिन बाहर से अंदर से बहुत गर्म है, और जबकि मेरे पास डीमन क्वीन की पावर भी है तो मैं ऐसा कर सकता हूँ। हम देखते हैं वो उसके पास जाता है और उसका मतलब कि दिल ही फाड़ देता है। हमारे कहता है सेकंड स्टेज एवोल्यूशनरी किंग अब तुम यहाँ पे मरोगे। हमारे अपनी पावर का इस्तेमाल करके उसकी छाती में छेद करता है। पर लेकिन तभी बाई मैं अपने मतलब कि ह्यूमन फॉर्म में आता है, वो भी एक एक फॉक्स गल के। हम पहले हम देखते हैं हमारे उसकी पूंछ पकड़ लेता है। वो कहता है, साले तूने मेरी पूंछ पकड़ ली, छोड़। हम देखते हैं, वो कहता है, कभी नहीं। हमारे कहता है, लगता है इस बाई मैंग ने किसी फॉक्स गर्ल की, यानी कि किसी फॉक्स बीस्ट का इस्तेमाल किया होगा मतलब कि अपने साथ मर्ज करने के लिए। इसने बहुत सारे एनिमल्स को, बहुत सारे म्यूटेटेड बीस्ट को अपने साथ मर्ज किया है। तब तो पक्का ये जो फॉक्स है, इसके अंदर मेमोरीज तो होगी ही होगी, और साथों साथ इस बाई मैंग के दिमाग में भी मेमोरीज होगी होगी। मैं ये सब कुछ कर सकता हूँ, मुझे पता चल गया कि मुझे क्या करना है। वो कहती है, छोड़ो मुझे, आखिरकार मुझे छोड़ो। हमारा मेकर आता है, वो कहता है एक ही रास्ता इसकी मेमोरी सर्च करने का, इसे किस करना। और वो आता है और बाई मैंग को किस कर लेता है। हाँ अभी बाई मैंग एक लड़की है तो हाँ ये हो सकता है, लॉजिक बन सकता है, क्योंकि अभी ये लड़का नहीं, लड़की में ट्रांसफॉर्म हो चुका है। मामी उसके दिमाग में उसकी मेमोरी सर्च करने लगता है कि कहाँ कहाँ कहाँ, तभी हम देखते हैं उसे एक जगह दिखती है। वो कहता है ये तो नॉर्थन कोर्टयार्ड है। कहता है ये तो ये तो एक ये तो एक नॉर्थन बॉर्डर यहाँ पे है, और ये हुआंग अलायंस और यहाँ तक कि वोडन लेन अलायंस है ना, यानी कि दोनों कंट्रीज इन दोनों के बीच में ये आता है। यानी कि यहाँ पे है ऑर्गेनाइजेशन के, जहाँ पे जिसने मेरे पेरेंट्स को यहाँ पे कैद करके रखा है। वो कहता है मुझे दिख रहे हैं, हाँ मुझे मेरे पेरेंट्स दिख रहे हैं, उनको किसी चैम्बर के अंदर कैद करके रखा है, यानी कि वो अब तक जिंदा है, पर इनके ऊपर कोई किसी प्रकार का एक्सपेरिमेंट किया जा रहा है। सच में बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है। अगर इसमें वोलियन वोलियन किंगडम भी अगर इसमें इन्वॉल्व है, वो भी वो भी इस ऑर्गेनाइजेशन के, के साथ, तो बस ये लोग देखते जाओ। अब देखो इनके साथ मैं क्या हाल करता हूँ। हम देखते हैं तीनों लड़कियां हमारे शेन को घेर लेती है कि शेन आखिरकार तुम उस फॉक्स के साथ क्या कर रहे हो। नौकरानी कहती है और आखिरकार आपका इस बीस्ट के साथ क्या लेना देना है। हमारे कहते हैं बड़ा फंसा, तुम दोनों को कोई तुम लोगों को कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, चलो मैं, मैं तुम लोगों को पूरी कहानी बताता हूँ। हम देखते हैं कुछ देर बाद जब वो पूरी कहानी बता देता है तो मिस लिन कहती है ओ अच्छा, तो इसने मेरे बाबू यानी शेन की जान बचाई है, तो ठीक है कोई बात नहीं, मुझे मंजूर है, कोई ना। लेकिन तभी डीमन क्वीन उसको पकड़ लेती है। वो कहती है बाबू मैंने आपको अलाउ तो किया है कि आप बहुत सारी औरतें बना सकते हैं अपनी, पर लेकिन ये मत भूलिएगा पहली क्वीन तो मैं ही रहूंगी, समझे, क्वीन मैं ही रहूंगी आपकी, first wife only on I am. हम देखते हैं पीछे से नौकरानी कहती है कि नहीं वो मेरी यंग मैडम रहेगी। फिर हम देखते हैं डीमन क्वीन वहां से चली जाती है कि ठीक है मैं ज़ॉम्बी टेरिटरी में तुम्हारा इंतजार करूंगी, ये मत बोलना एक साल बाद तुम्हें वहां आना है। हमें कहता है मैंने ये सीक्रेट तुम लोग से छुपा के रखा, प्लीज मुझे माफ करना, पर लेकिन अभी हमें सबसे पहले जितनी भी इसने ऑक्स और जितने भी ह्यूमंस को इसको इसने पकड़ के रखा है हमें उन सबको बचाना होगा, और फिर हम और ट्राइब के ऊपर एक फेवर भी कर देंगे, और सबसे पहले हमें कमांडर के पास जाना होगा। फिर हम देखते हैं कुछ देर बाद जब वो लोग वहाँ आ जाते हैं, हम हमें जितने भी जितने भी बीस्ट थे जिनको उस भाई ने पकड़ के रखा था उन सबको भी वो आजाद कर देता है। और हम देखते हैं प्रिंसेस जो होती है वो कहती है ब्रदर वुकोंग तुम सच में कमाल की हो, तुम सेफली वापस आ गए, तुम सच में ताकतवर हो। और हम देखते हैं वहाँ पे प्रिंसेस की माँ भी होती है, बाप रे कितने बड़े बड़े हैं इसके। वो अपने उन्हें कहती है ये इंसान, ये आवारा इंसान, इसने मेरी बेटी के साथ पता नहीं क्या किया है, मेरी बेटी तो इससे प्यार में दीवानी हो चुकी है, वो इसी से शादी करना चाहती है, पर लेकिन इसका शरीर, इसकी बॉडी देखके मैं बता सकती हूँ ये बहुत कमजोर है।
वो तो अब इस पर डिपेंड करता है कि मैं इसके साथ कैसे पेश आती हूँ। हम देखते हैं वो उसको डराती है कि यहाँ से निकल जाओ, समझे ना, तुम बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो, तुम हमारे ओक ट्राइब में होने के बिल्कुल भी काबिल नहीं हो, ना ही मेरी बेटी के, ना ही तुम मेरी बेटी के काबिल हो, समझे ना। और अगर तुमने यहाँ से नहीं गए तो याद रखना हम पूरे हम पूरे ह्यूमन टेरिटरी को ही तबाह कर देंगे। और यहाँ के तुम इंसानों ने मेरे हमारे होली स्प्रिंग वाटर को भी तबाह कर दिया। हम हमें कहता है अरे मैया ये एक बीस्ट किंग है, बाप रे, देखिए हमारी कोई गलती नहीं है, एक्चुअली वो तो बाई मैंग था जिसने आपके होली स्प्रिंग वाटर को तबाह किया था। मैं, मैं, मैं कोशिश करता हूँ। ये सुन के हम देखते हैं जो महारानी होती है वो कहती है ओ अच्छा, यानी तुम हमारे होली वाटर को फिर से रिकवर कर सकते हो, अगर तुमने मुझसे झूठ बोला तो याद रखना मैं तुम्हारे हजार पीसेस करके तुम्हारे घर भेज दूंगी। तभी देखते हैं सासू माँ कहती है कि शेन होली वाटर स्प्रिंग बहुत बुरी तरीके से हेजिटेट हो चुका है, ड्राई हो चुका है, तुम आखिरकार उसको कैसे रिस्टोर करोगे। हम देखते हैं मामा वहाँ आता है, वो कहता है टेंशन मतलब मेरे अकॉर्डिंग अनुसार यहाँ पे इसके नीचे जो है वो शायद तक एनर्जी क्रिस्टल्स है, इसके नीचे बहुत सारे एनर्जी क्रिस्टल्स है। ये सुन के हम देखते हैं जो पहली वाली जो लड़की जिसको हमने पिछले एपिसोड में देखा था वो कहती है लड़की अगर तुमने बकवास की ना मेरे सामने तो याद रखना तुम्हें मैं बहुत कुत्ते की मौत मारूंगा, याद रखना बड़ी कुत्ते की मौत। हम कहता है टेंशन मतलब मैं झूठ नहीं बोल रहा, लाइटनिंग थंडर अटैक। और हम देखते हैं वो जमीन के ऊपर एक लाइटनिंग थंडर अटैक करता है जिससे हम देखते हैं जमीन टूटती है और वहां पे हाई लेवल के क्रिस्टल्स एनर्जी क्रिस्टल्स बाहर आते हैं। हम हमें कहता है ये लोग मैं आपके इस इसके नीचे से बहुत सारे हेवनली क्रिस्टल्स लेके आ चुका हूँ, एनर्जी क्रिस्टल्स लेके आ, लेके आ चुका हूँ जो कि इस आपके होली स्प्रिंग वाटर के नीचे थे। हम देखते हैं जो लड़की जो होती है वो कहती है वाह सच में ये तो बहुत ज्यादा है। हम देखते हैं क्वीन जो होती है वो कहती है मुझे इसके बारे में पहले से अंदाजा था क्योंकि यहाँ से बहुत ज्यादा एनर्जी निकलती थी तो मुझे बस अंदाजा था कि शायद तक इसके नीचे एनर्जी क्रिस्टल्स होंगे, पर लेकिन इतने होंगे मैंने कभी नहीं सोचा था। हम देखते हैं प्रिंसेस जो होती है वो मामा को पकड़ लेती है, वो कहती है मुझे पूरा यकीन है ब्रदर वुकोंग अपने कमाल के, अब तो मैं आपसे और भी, और भी बहुत अट्रैक्ट हो चुकी हूँ, प्लीज मम्मी मुझे ब्रदर वुकोंग के साथ ही रहना है, मैं इनसे शादी करूंगी। लेकिन तभी हमारी मिस लिन आती है, वो कहती है hello excuse me madam, this is my husband so don't stole my husband, ये मेरा है समझे, ये मेरा ही रहेगा और हम लोग बचपन से, हम लोग सोलमेट है, हम लोग बचपन से एक साथ हैं, तो आप मुझसे मेरे बाबू नहीं चुरा सकते। हम देखते हैं लिन की माँ जो होती है वो अपने में कहता है शेन एक ट्रिपल अवेकनर है, ये बहुत पावरफुल है, यहाँ तक कि हर चीज की रिस्पॉन्सिबिलिटी भी लेना जानता है, बहुत इंटेलिजेंट भी है और यहाँ तक कि बहुत पावरफुल भी है। अगर ये हमारी फैमिली यानी लिन फैमिली में जुड़ जाता है, मेरी बेटी से शादी कर लेता है, इनके बच्चे हो जाते हैं, तो मेरी लिन फैमिली वांग कंट्री के अंदर बोले तो one of the most powerful family बन जाएगी, हमें कोई नहीं रोक सकता। फिर हम देखते हैं महारानी कहती है कि ठीक है मैं देखती हूँ, मैं देख सकती हूँ, ये लड़का बहुत पावरफुल है, इसके पास बहुत अवेकनिंग पावर भी है, इंक्लूडिंग इसने हमारे ओक ट्राइब की बहुत मदद भी की है, इसने एनर्जी स्टोन्स भी हमें ढूंढ के दिए, जब अब जबकि मेरी बेटी भी इसे लाइक करती है तो ये यहीं रहेगा, ये कहीं नहीं जाएगा। हम देखते हैं हम देखते हैं कमांडर कहती है कि लिन तुम्हें मेरी बेटी से शादी करनी होगी, तुम मेरी बेटी को पसंद करते हो ना। हम देखते हैं महारानी कहती है कि तुम भी मेरी बेटी को पसंद करते हो ना, तुम्हें तुम तो बताओ तुम किससे शादी करोगे। हमारा मेरे बड़ी धर्म संकट में होता है कि हे भगवान मैं किसे चुनूं आखिरकार, दोनों ही मुझसे लाइक करती है, दोनों से भी मैं प्यार करता हूँ, पर मैं किसी को चुनूं यार, बड़ी धर्म संकट में फंस चुका हूँ यार, इस बाई मैंग ने तो मेरे को फंसा के रख दिया। एक तरफ मैं लिन को प्यार करता हूँ, अगर मैं उन्हें उसे रिजेक्ट किया तो मैंने मैं मरा, और अगर मैंने इस बीस्ट को रिजेक्ट किया तो मैं वैसे मरा, दोनों तरफ से मैं फंसा हुआ हूँ। हम देखते हैं सासू माँ कहती है शेन अगर तुम मेरी बेटी से शादी करते हो, उसके साथ बच्चे पैदा कर लेते हो, तो मैं तुम्हें अपनी पूरी अपनी जो संपत्ति है उसका आधा मैं तुम्हें दे दूंगी, समझे, हमारी लिन कंपनी की शेयर भी तुम्हें दे दूंगी, यहाँ तक कि मैं तुम्हें बहुत पावरफुल आदमी भी बना दूँगी। क्या कहते हो? हम तभी देखते हैं जो महारानी होती है वो कहती है, शैन, पैसा तो बस हाथ का मेल है, अगर तुम मेरी बेटी से शादी करते हो तो उसकी पावर तुम अब्जॉर्ब कर सकते हो, तुम बहुत बच्चे पैदा कर सकते हो, इंक्लूडिंग यहाँ तक कि तुम बहुत पावरफुल बन जाओगी, तुम्हारा ओहदा हमारे ओक ट्राइब में बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, इंक्लूडिंग तुम्हें हमारी ओक ट्राइब भी किसी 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 भी बीस्ट गर्ल के साथ तुम्हें अगर करना है तो तुम कर सकते हो, उसे तुम अपनी कुकुम भाई बना सकते हो। देखते हैं लिन की माँ या सासू अपने उनमें कहती है कि जब मैं छोटी थी तो मेरे पेरेंट्स ने पॉलिटिकली मेरी शादी किसी और के साथ करा दी थी बड़ी लिन फैमिली में, और फिर हमारा डिवोर्स भी हो गया था, और मैं ये नहीं चाहती क्या कि मेरी बेटी के साथ ऐसा कुछ हो। हाँ मैं दोनों को पकड़ता है और वो कहता है देखिए अभी तो मैं आप दोनों का हिस्सा लोग बनने के इस वक्त काबिल नहीं हूँ, क्योंकि अभी मैं बहुत कमजोर हूँ, मेरा सिर्फ नब्बे पोटेंशियल पॉइंट है समझे, पर लेकिन मैं जैसे मैं सौ तक पहुंच जाऊंगा और मैं एक परफेक्ट अवेकनर बन जाऊंगा बहुत पावरफुल इस वांग कॉन्टिनेंट में, तो मैं दोनों से शादी करूंगा, ये मेरा वादा है। और हम देखते हैं ये सुन के हम देखते हैं लिन कहती है कि वाह इसने बड़ा अच्छे से दिमाग लगाया, अब जबकि मेरी माँ ने भी मुझे कह दिया कि मैं लिन से शादी कर सकती हूँ, यानी कि लिन अब मेरा परमानेंटली मेरा फियोन्सी बन चुका है और मैं बदल लिन को किसी के पास नहीं जाने दूंगी, इस कमी को भी मैं जल्दी निकाल दूंगी। और यही सेम थिंग जो क्या बोलते हैं प्रिंसेस होती है वो भी सोच रही थी कि ब्रदर वुकोंग सिर्फ मेरा है, अब ब्रदर वुकोंग मुझसे शादी कर लेगा तो इस कमीनी लड़की को मैं यहाँ से निकाल दूंगी। और जबकि इन दोनों को ही इन दोनों को ही नहीं पता, सॉरी लिन को तो पता है पर लेकिन इस प्रिंसेस को नहीं पता कि ऑलरेडी हमारे मेकर की शादी हो चुकी है, वो भी किसके साथ, उस ज़ॉम्बी किंग एम्परर के साथ, यानी कि ज़ॉम्बी क्वीन के साथ, डीमन क्वीन के साथ, जो कि बहुत ज़्यादा पावरफुल है। अभी हम देखते हैं जो जनरल जो होती है वो इंपीरियल मास्टर को कहती है कि और ये इंपीरियल मास्टर रुक जाइए, आप कहाँ जा रहे हैं, आपने तो हमारे ट्राइब को धोखा दिया है ना, आप ही के कारण ये सब कुछ हुआ है। हम देखते हैं महारानी उसको पकड़ लेती है, वो कहती है वो कहती है महारानी प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए, मेरी कोई गलती नहीं है, मैं भी थोड़े बहकावे में आ गई थी, मेरे को थोड़ा लालच आ गया था और मैंने ही प्रिंसेस की शादी करने से रोकी थी, प्लीज़ प्लीज़ मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं ऐसा कभी नहीं करूंगी। हम देखते हैं महारानी उसे सजा देती है कि आखिरकार तुमने ये सब कुछ करने की कोशिश की है तो मैं तुम्हें एक कर्ज देती हूँ, तुम्हारे अंदर एक पॉइजन डालती हूँ, ये कर्ज देती हूँ कि तुम मिस्टर वुकोंग को और मेरी बेटी को कभी भी धोखा नहीं दोगी, समझे। अगर तुमने ऐसा किया तो तुम्हारे अंदर एक लाख स्वॉर्ड्स की तकलीफ तुम्हारे अंदर होगी, समझे, और मैं तुम्हारी पूरी बॉडी शेप को अब मैं चेंज कर देती हूँ। और हम देखते हैं वो उसे एक वुल्फ में ट्रांसफॉर्म कर देती है। हम कहते हैं बाप रे बाप रे क्या बात है, इतनी पावरफुल पावर। हम देखते हैं फिर सासू माँ कहती है कि मिलिट्री से मैसेज मिला है कि हमारे वहाँ पे जितनी भी जो बैटल डैमेज हुआ है सिटी में, बेस सिटी में, हमें वो सब संभालना है और हमें बाई मैन को भी पकड़ना है। महारानी कहती है और जबकि तुमने हमारी मदद की है तो हम यहाँ पे जितने भी इंसानों को पकड़ के लेके आए थे हम उन सबको आज़ाद करते हैं। हम देखते हैं वो सभी लोग बहुत आज़ाद हो जाते हैं, खुश होते हैं। और हम देखते हैं हमारे ने इंपीरियल टीचर को, इंपीरियल मास्टर को पकड़ के रखा होता है उस वुल्फ को। वो कहता है टेंशन मतलब अब हम लोग यहाँ से जा रहे हैं, हम वादा करते हैं कि हम लोग वापस जरूर आएंगे। हम देखते हैं फिर वो लोग घर जाते हैं, जहाँ पे हम देखते हैं कमांडर कहती है शेंग लिन तुम लोग वापस अपनी डोमेट्री में जाओ, मुझे जरा क्या बोलते हैं बैटल फील्ड में जाके जितना भी वो काम झाम है रिस्पॉन्सिबिलिटीज है उन सबको निभाना है, मेरे को उन सबको ठीक करना है। हम हमें कहते टेंशन मत लीजिए, मैं लिन का और नौकरानी का दोनों को अच्छे से ध्यान रखूंगा। हम देखते हैं जो मिस मिस जांग होती है वो कहती है हाँ तुम अपनी डोमेट्री में जाओगे ना तो तुम्हें वहाँ एक सरप्राइज मिलेगा। हमारा मेकर आता है, वो हम देखते हैं वो डोमेट्री के पास आता है, वो कहता है बाप रे ये कुछ दिन तो बड़े बड़े यार मुश्किल से बीते हैं।
अब मैं एक अच्छी नींद लेना चाहूँगा। हम देखते हैं लिन कहती है हाँ क्यों नहीं? आज रात मैं तुम्हें एक बहुत अच्छी सी मसाज दूँगी, कैसा रहेगा? और हम देखते हैं जैसे वो डोमेट्री में जाते हैं, वहाँ पे हम देखते हैं मिस जांग की दोनों जुड़वा बेटियाँ होती है। वो कहती है, मिस्टर शेन, आप आखिरकार यहाँ आए गए। हम कहते हैं, तुम दोनों यहाँ? देखते हैं, नौकरानी कहती है हाँ क्योंकि जो आपने रायता फैलाया था ना, ये उसी के कारण है, क्योंकि आपने इन दोनों के साथ भी वैसा कुछ किया था जिसके कारण आपकी पावर बढ़ी थी। और हमारी मैडम क्या है, बहुत काइंड हार्टेड है। आप जितनी चाहे उतनी बीवी बनाने का अधिकार तो है, पर लेकिन उनको भूल ना जाए इसलिए। और हमारी मैडम इतनी बुरी नहीं है, उन्होंने इन दोनों को भी अपनी शरण में ले लिया है। आपकी तरह नहीं है जो कि करके छोड़ दे। ये सुन के मम्मी कहते हैं, मैंने करके छोड़ा नहीं था यार, मैं बहुत ज़्यादा काइंड हार्टेड हूँ। हम देते हैं, नौकरानी कहते हैं कि हमने आज आपके मतलब की पूरे घर की साफ़ सफ़ाई कर ली है, हम इस पूरी डोमेट्री का चार्ज लेने के लिए तैयार हैं। देते हैं, सेकंड वाली कहती है, और हाँ हम आपके इस पपी का भी ध्यान रखने के लिए तैयार है, और मैं और मैं, मेरी बहन और यहाँ तक कि मिस शियो और यहाँ तक कि नो, यहाँ तक कि मालकिन, हम चारों आपको रात को अच्छे से सर्व करने के लिए भी तैयार हैं, आपकी पावर बढ़ाने के लिए, आपके साथ डुअल कल्टीवेशन करने के लिए भी। हम देखते हैं जो इंपीरियल मास्टर जो होती है वो कहती है, साले कुतिया किसको बोल है, तेरी माँ होगी कुतिया, साली छोड़ मुझे। देखते हैं मामी इमेजिन करता है कि ये चारों मुझे रात को किस हिसाब से सर्व करेगी। अरे मैया, मेरे खून से तो यार, मेरे नाक से तो खून निकलने लगा। हम तभी देखते हैं वहाँ पे अकेडमी का सीन, जहाँ पे वो दोनों अकेडमी में भी आ जाती है। हम देखते हैं टीचर कहती है कि ये मिस जांग रुओ की मतलब की बेटियाँ हैं जो कि यहाँ पे ट्रांसफ़र स्टूडेंट्स है, समझे, ये बहुत पावरफुल भी है और ये आज से हमारे साथ ही यहीं रहेगी, हमारे साथ ही पढ़ेगी। हम देखते हैं टीचर अपने अपने कहती है कि इनकी research के डाटा के अनुसार इन लोगों का पोटेंशियल पॉइंट मात्र केवल केवल दस था, स्लम एरिया में थे तब। पर लेकिन जब ये लोग शेन के साथ जुड़े तो शेन के साथ होने के कारण इनका जो इनका जो क्या बोलते हैं पोटेंशियल पॉइंट जो है वो साठ पे चला गया, यानी कि एक परफेक्ट अवेकनिंग की तरफ़ बढ़ चुका है। आओ मैं देख सकती हूँ शेन किसी का भी डाटा किसी का भी इंप्रूवमेंट कर सकता है। अगर मैं शेन को अपने पास रखूँ, इस अपने साथ सुला लूँ और एक बच्चा पैदा कर लूँ तो सच में एक मज़ा ही आ जाएगा। मेरी पावर भी बढ़ेगी, मेरी फैमिली की पावर भी बढ़ेगी और फिर मैं शेन को कहीं नहीं जाने दूँगी। हम मेरे को ठंड लगती कि अरे मैया, मेरे साथ कौन मेरे बुरा करने के बारे में सोच रहे थे, बाप रे मुझे बहुत अजीब सी फीलिंग आ रही है। और फिर टीचर बताती है कि चलो अब हम लोग बैक टू टॉपिक पे आते हैं, जो कि हमारे जो हमारी कंट्री के मतलब कि हमारी कंट्री नहीं पूरी दुनिया के जो चार बिगेस्ट अलायंस जो है उन्होंने ये एक फैसला लिया है। हर साल होने वाला जो academy annual academy defencing tournament जो होता है वो अब जल्द ही आने वाला है, समझे, जिसमें हर अकेडमी के मतलब कि चारों कंट्रीज़ के टॉप टॉप फोर अकेडमीज जो है उनकी यानी कि चारों अकेडमीज के बहुत ज़्यादा पावरफुल पाँच पाँच स्टूडेंट्स जा सकते हैं और यहाँ तक कि वो जीतने वाले को बहुत ज़्यादा पैसा शोहरत सब मिलेगा, अकेडमी का नाम रोशन होगा, कंट्री का नाम रोशन होगा, इंक्लूडिंग यहाँ तक कि वो वेनोलियम रूइंस के अंदर भी जा सकता है, समझे। ये सुन के हम लोग कहते हैं, वो लोग कहते हैं कि अरे बाप रे, देखो रूल्स के बारे में तो हमें नहीं पता, पर लेकिन हमारे जो हुआंग कंट्री जो है वो शायद तक हर साल लोअर पे आया है। हम देखते हैं दूसरे वाला कहता है इस बार नहीं आएगा यार, इस बार हमारे साथ ब्रदर शेंग है। हमारा मेंगड़ी कहता है क्या चार पॉलिटिकल अलायंस, चार मेजर कंट्रीज, मैंने आज तक पहले इसके बारे में कभी नहीं सुना। उसको बताती है कि एक्चुअली क्या है, भविष्य में होने वाली जो फाइट्स है, मतलब कि जो बीस्ट के अगेंस्ट में, उनके अगेंस्ट में फाइट करने के लिए जो चार बड़ी कंट्रीज जो है उन्होंने एक चार पॉलिटिकल मतलब कि एक अलायंस पैदा की है, समझे, जो कि वो फ्यूचर में बीस्ट के साथ लड़ सके। बताती है चार कंट्री का नाम। पहले कंट्री का नाम है उथल, दूसरी कंट्री का नाम है वेनुलियम और चौथी तीसरी कंट्री का नाम है रियूनियम और चौथी कंट्री का नाम है हुआंग मतलब कि हुआंग, हमारी हुआंग अलायंस कंट्री। ये मैं पहले सोचा था ये एक अलायंस है, पर पता चला कि अब ये कंट्री है, इसमें कंट्री का नाम दे रहे हैं, समझे? ये चार मेजर बड़ी कंट्रीज़ है। और हर साल जो अकेडमी डिफेंसिंग टूर्नामेंट जो होता है, इसमें हर साल की विजेता उल्थन उल्थन कंट्री ही बनती आई है, उनकी अकेडमी ही बनती आई है, जो कि बहुत पावरफुल है। उनके हर साल बड़ा सा बड़ा एक बहुत पावरफुल पावरफुल अवेकनर आता है, पर आज तक कभी भी दुनिया में कभी भी ट्रिपल अवेकनर नहीं आया है। और इस साल शायद तक हम सो हमारी हुआंग कंट्री जो है ना, हमारी हमारी हुआंग कंट्री जीतेगी। हर साल वो सेकंड नंबर पे आती है, पीक पे तो आती है, पर लेकिन फिर भी हम लोग हार जाते हैं। मैं कहता है क्या वेनोलियन रुइंस और वेनोलियन कंट्री जो कि वेनोलियन कंट्री के अंदर आती है। हम्म मैंने उस फॉक्स डीमन के अंदर मतलब कि बाई मैन के अंदर दिमाग के अंदर सर्च किया था, जो कि ऑर्गेनाइजेशन के और बाकी सब जो है ये सब मिलके वहाँ सब कुछ कुछ ना कुछ तो कर रहे होंगे, पक्का ये रुइंस के अंदर का ही काम है। फिर हम देखते हैं बाहर का सीन जहाँ पे मामे के नौकरानी और लिन होती है। वो पूछता है कि क्यों आखिरकार हमारे क्या बोलते हैं हुआंग कंट्री जो है वो हर साल सेकंड नंबर के पीक पे आके अटक जाती है। यार हमारे यहाँ पे बहुत सारे बड़े बड़े अवेकनर्स भी है यार, जबकि हमारी कंट्री में इतने ज्यादा पावरफुल पावरफुल लोग रहते हैं तब भी हम देखते हैं। वो बताती है हाँ क्योंकि वो बताती है ये सब कुछ एक्चुअली लोकेशन के कारण होता है, क्योंकि अभी कभी भी लोकेशन फिक्स नहीं होती है, कभी भी किस हिसाब का एग्जाम होगा कभी भी ये भी फिक्स नहीं होता, तो क्या थोड़ा बहुत इसमें ऊंच नीच हो जाती है। वो बताती है कि स्पेशली जो उथल कंट्री जो है, क्योंकि वो चारों कंट्रीज के बीच में आती है। जी हाँ, चारों कंट्रीज के बीच में आती है, रूमिंग कंट्री, उथल कंट्री, वेनुमला कंट्री और हुआंग कंट्री जो है उनके बीच में आती है, बीच के सेंटर में आती है, समझे। और वहाँ के जो लोग जो है वो मोस्ट ऑफ जो है एलिमेंट एलिमेंटल टाइप मतलब कि अवेकनर्स होते हैं, वहाँ के एलिमेंटल टाइप अवेकनर्स होते हैं, वो भी डुअल अवेकनर्स होते हैं वहाँ के, समझे। किसी के पास डुअल होते हैं तो वो थोड़े कमजोर होते हैं, पर भले ही उनके पास डुअल भी क्यों ना, पर वो कमजोर होते हैं थोड़े बहुत। और जिसके पास अगर सिंगल अवेकनिंग पावर आ गई ना तो वो बहुत ज्यादा पावरफुल होते हैं, क्योंकि उनके क्योंकि वो लोग अपनी एक ही अवेकनिंग पावर पे ज्यादा फोकस करते हैं। डुअल होते हैं तो वो डुअल पे फोकस करते हैं, बहुत कम ऐसे होते हैं जिनके पास डुअल होती है और वो बहुत पावरफुल होते हैं। ये सुन के मामी कहता है अरे बाप रे, मुझे सुन के बहुत बुरा लगा। खैर मैं तो वो पर्सन हूँ जिसके पास मतलब कि चार अवेकनिंग पावर है, मैं फोर अवेकनर हूँ, मतलब कि फोर्थ एलिमेंटल अवेकनर हूँ जिसके पास बहुत पावर है और हर एलिमेंट की पावर है, मेरी स्किल भी बहुत पावरफुल है, मैं बोले तो इनविंसिबल हूँ। नौकरानी कहती है कि मिस लिन टेंशन मत लीजिए, हमारे जो मिस्टर शेन जो है वो बहुत ज्यादा पावरफुल है, डेफिनेटली इस साल की बैटल है हमारी हुआंग अलायंस ही जीतेगी क्योंकि वो बहुत ज्यादा पावरफुल है, हम लोग ही पक्का जीतेंगे, हमें बस इनकी कल्टीवेशन में थोड़ी मदद करनी है। अब देखते हैं कि आवाज आती है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे आखिरकार हमें रोकने की, तुम्हारी हुआंग अकेडमी आखिरकार समझती क्या, तुम्हारी हुआंग कंट्री अपने आप को समझती क्या, क्या वो अपने हॉनरेबल गेस्ट के साथ इस हिसाब से पेश आते हैं। लिन बताती है कि इस साल की जो टूर्नामेंट यानी कंपटीशन होने वाला है उसका जो होस्ट जो है वो एक्चुअली हमारी हुआंग इस बार कंट्री है जो यंग में होने वाला है उसके लिए। तो यहाँ पे जितने भी मतलब कि जो बाकी जो तीन लोग जो है तीन कंट्रीज के वो लोग भी यहाँ आ रहे हैं। तुम इनकी यूनिफॉर्म देख के बता सकते हो कि ये लोग उथल उथल कंट्री के हैं, समझे, जो कि बहुत पावरफुल है, हमें हमें उनके साथ पंगा नहीं लेना चाहिए। पर लेकिन आखिरकार ये लोग यहाँ फिर से आके पता नहीं क्यों आखिरकार तमाशा कर रहे हैं। हमारा मेकर रहता है वो कहता है आखिरकार तुम लोग दो आदमी क्यों आखिरकार एक लड़की को परेशान कर रहे हो, क्या तुम लोगों को शर्म नहीं आती, इनको जाने दो। देते हैं उनमें से एक बंदा कहता है तुम्हारी प्रॉब्लम क्या आखिरकार, हम लोग यहाँ पे टेनिस खेलने आए हैं, टेनिस की प्रैक्टिस करने आए हैं, पर लेकिन ये लड़की हमें यहाँ मना कर रही है, समझे।
दूसरा वाला कहता है हाँ यहाँ पे बहुत सारे टेनिस ग्राउंड है, पर लेकिन ये हमें एक में भी नहीं जाने दे रही। हम देखते हैं लड़की कहती है कि आपको काउंसिल से बात करनी होगी, उसके लिए रिपोर्ट देनी होगी, परमिशन मांगनी होगी, पर लेकिन आप बिना कुछ कहे, आप बिना परमिशन मांगे यहाँ घुस रहे हैं। वहाँ मेकर मतलब कि एक बंदे के मतलब कि कॉलर पकड़ लेता है। तभी हम देखते हैं लिन रोकती है कि तुम ऐसा मत करो, अगर तुमने बिना परमिशन के यहाँ फाइट की, रूल्स को तोड़ा तो तुम्हें एक्सपेल कर दिया जाएगा। लिन शेन समझा करो मेरी बात को। हम कहता है अब जबकि तुम्हें टेनिस इतना ही ज्यादा अच्छा लगता है तो चलो हम लोग एक टेनिस का टू we to एक मैच करके देख लेते हैं, देखते हैं कौन जीतता है, समझे। दूसरे वाले कहता है ओ अच्छा, यानी मैंने सही सुना, यानी कि हुआंग अलायंस में इतनी ताकत आ गई है, ठीक है तो मुझे मंजूर है। अब जो भी हारता है इस टेनिस मैच में उसे अपने सारे कपड़े उतार के ग्राउंड में नंगा घूमना होगा, समझे। हम कहते हैं कोई बात नहीं, बस रोने के लिए तैयार रहना। देते हैं लोग कह रहे हैं तो लगता है हुआंग अलायंस वालों ने उथल अकेडमी वालों को चैलेंज किया है, चलो देखते हैं। हम देखते हैं एक टीम में होती है मिसलिन और हमारा शेंग, और हम देखते हैं दूसरी टीम में होते हैं वो दोनों ही भाई जो कि बहुत पावरफुल होते हैं। हम देखते हैं उनके साथ उनके अकेडमी के कई लड़के भी आए होते हैं। वो लोग कहते हैं कि हमारे अकेडमी के जो बंदे जो है ये लोग डुअल अवेकनर्स है, इनके पास बहुत पावर है और इनका जो अवेकनिंग पॉइंट है वो सत्तर सेवेंटी वन है, समझे, वो भी अठारह साल की उम्र में। मैं पक्का कह सकता हूँ वांग अलायंस वाले पक्का अपनी इज्जत गिराने वाले हैं। तभी हम देखते हैं वहाँ चीयर लीडर्स के रूप में वो दोनों जुड़ा बहनें आई होती है कि मास्टर आप कर सकते हैं। हम देखते हैं मैच शुरू हो जाता है, वो कहता है ये लो मेरी स्पीड और मेरी स्ट्रेंथ का कमाल देखो, और हम देखते हैं वो एक फटाक से एक बॉल फेंकता है। पर हम देखते हैं मिस लिन जो होती है वो अपनी माइंड कंट्रोलिंग पावर से उस बॉल को कंट्रोल करती है और उसके ऊपर अटैक करती है वापस। और हम तभी देखते हैं दूसरे वाला बंदा अपनी विंड पावर का इस्तेमाल करता है, फिर से मारता है। वो कहता है बच्चे तैयार रहना अपना मुंह सबके सामने काला करवाने के लिए। तभी हम देखते हैं मामे फिर से वो भी अपनी विंड पावर का इस्तेमाल करता है और अपनी एलिमेंटल पावर का इस्तेमाल करके उसके ऊपर वापस वो बॉल दे मारता है और एक पॉइंट हो जाता है हमारी हुआंग अलायंस को। ये देखिए वो कहता है एक पॉइंट भी हो गया। देखते हैं उन लोगों को अपने सामने यमराज दिख रहा होता है, उसका ओरा देख के वो लोग कहते हैं बाप रे इस लड़के के अंदर से कमाल का मर्डरस ओरा दिख रहा है, बाप रे ये लड़का आखिरकार है कौन, इतना पावरफुल है भाई, मेरी थोड़ी फटने लगी है। देखते हैं पहले वाला कहता है कि हमें भी अंडरएस्टिमेट करने की कोशिश मत करो, हम बहुत पावरफुल है, ये लो मेरी फायर बॉल एलिमेंट की पावर। वो अपने मन में कहता है कि ये जो बंदा है ये बहुत पावरफुल है, तो लोग कोई बात नहीं, हम उस लड़की के ऊपर अटैक करते हैं। हम देखते हैं वो लोग हमारे लिन के ऊपर अटैक करते हैं। वो कहता है कि जरा तुम हमारी बॉल को सह के दिखाओ। हम तभी देखते हैं एक फायर बॉल जाके सीधा लिन के बड़े बड़े अरमानों में जाके लगती है, जिससे उसके जो अरमान है वो खुल जाते हैं और हम देखते हैं वो अपना बदन छुपाने लगती है। हम देखते हैं रोबोट कहता है एक पॉइंट उथल अकेडमी को। हम देखते हैं नौकरानी कहती है मिस लिन आप टेंशन मत लीजिए, आपकी यूनिफॉर्म फट चुकी है, टेंशन मत लीजिए मैं आपको कवर कर लेती हूँ। हम देखते हैं वो दोनों कहते हैं कि लगता है तुम्हारी हुआंग अलायंस की को यूनिफॉर्म जो है वो बहुत बेकार क्वालिटी की है, <laughs> एक अटैक मारते ही फट गई है। देखते हैं लिन कहती है प्लीज मुझे माफ करना, मैं अब और ज्यादा नहीं खेल सकती। मैं कहता लगता है इनका प्रपोजल कुछ और ही है, मैं समझ चुका हूँ, लगता है अब ये रूल्स को नहीं माने तो हम भी क्यों माने, ठीक है। तो वो कहता है टेंशन मत लो, मैं अकेला ही तुम दो के बराबर हूँ, समझे। और हम देखते हैं मामे अपनी इलेक्ट्रिक पावर का इस्तेमाल करके बॉल के अंदर मतलब कि अटैक करता है। वो कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी girlfriend को बेइज्जत करने की। और हम देखते हैं वो उसके एक के ऊपर अटैक करता है, जिससे हम देखते हैं वो जाके सीधे उसके अंडे पे जाके लगती है, उसको करंट भी लगता है। वो कहता है बाप रे तुम्हारे पास तो डुअल अवेकनिंग पावर है। देखते हैं रोबोट कहता है कि हाँ ठीक, ये भी माना जाएगा। वांग अकेडमी को एक और पॉइंट मिलता है, दो पॉइंट है। हम मेकडी कहता है मेकडी अपने कहता है आखिरकार ये हुआ क्या था अभी? मैं बहुत ज़्यादा गुस्से में था, मैंने एकदम स्पीड में हल्की सी पावर लगाई थी, ज़्यादा नहीं बस हल्की सी पावर लगाई थी, जिससे वो बॉल पॉइंट फाइव सेकंड की स्पीड में लाइटनिंग की स्पीड में वहाँ जाके उसके लाके लगी। बाप रे। मेकडी कहता है अब मेरे पास और ज़्यादा टाइम नहीं है, मैं अपना अल्टीमेट मूव कर रहा हूँ। वो वहाँ पे एक बहुत बड़ी चट्टान को एक बॉल की शेप में बनाता है, उनके ऊपर अटैक करने बढ़ जाता है। वो कहता है कि अब तुम लोग तैयार हो जाओ। वो कहता है बाप रे, इसके पास तो अर्थ टाइप एलिमेंटल पावर भी है, कहीं ये ट्रिपल अवेकनर तो नहीं है। बाप रे, ये बहुत ज़्यादा पावरफुल है, बाप रे मैं नहीं जीत सकता, छोड़ो भाई हमें माफ कर दो, हमें नहीं खेलना। और हम देखते हैं मामा उनके कपड़े फाड़ देता है। वो कहता है बाप रे बेइज्जत हो गए। मैं कहता है सबसे पहले कभी भी किसी को गुस्सा दिलाने से पहले उसकी आइडेंटिटी जान लेना कि तुम कौन किससे लड़ रहे हो, समझे। हम वांग अलायंस वालों को कभी कम मत समझना और कभी भी हमसे मिसअप मत करना। हम देखते हैं उसके अकेडमी के नहीं, वांग अकेडमी के लोग कहते हैं कि क्या बात है, सच में ब्रदर शेन तुम लाजवाब हो, कमाल कर दिया तुमने। और हम देखते हैं उत्थल अकेडमी के जो तीन और बंदे जो होते हैं वो बाहर ही खड़े होते हैं, वो ये सब कुछ देख रहे होते हैं। वो लोग कहते हैं कि मैंने सुना था हुआंग अलायंस में कोई ट्रिपल अवेकनर वाला बंदा भी यहाँ आया है जो कि बहुत पावरफुल है। ठीक है, मैंने सुना था ये स्लम एरिया का है, पर लेकिन मुझे नहीं लगा था कि ये इस इस टूर्नामेंट में भी भाग लेगा, ये एक मुसीबत बनने वाला है। और ये दोनों इडियट्स आखिरकार अपने आप को समझते क्या थे जो कि उनसे सीधा जाके भिड़ गए। फिर हम देखते हैं सीन आता है डोमेट्री का, जहाँ पे हम देखते हैं मिस लिन जो होती है वो कहती है वो कहती है बाकी तीनों कंट्रीज के जो लोग हैं वो ऑलरेडी ग्राउंड में पहुंच चुके हैं, हम लोग अभी तक नहीं पहुंचे, जल्दी से पैकिंग करो। हम देखते हैं वो कहती है, वो कहती है मिस लिन ये कैसा रहेगा, ये ड्रेस आपके लिए कैसा रहेगी, ये मिस्टर शेन को बहुत पसंद आएगी। ये सुन के वो कहती है प्लीज ऐसा मत करो, ये ये रख दो। हम देखते हैं दूसरे वाली जुड़वा बहन जो होती है वो कहती है कि मैं इस डॉग को भी अंदर रख लेती हूँ क्योंकि ये भी क्या पता कोई मुसीबत में हमारे काम आ जाए। लोग देखते हैं वो लोग जाने लगते हैं कि ठीक है अब चलो हम लोग यहाँ से चलते हैं। हम देखते हैं एयरक्राफ्ट का सीन प्लेग्राउंड में, जहाँ पे हम देखते हैं सारे लोग यहाँ आ चुके होते हैं। हम देखते हैं सभी लोग हमारे मेकर को गुस्से से रूप में देख रहे होते हैं, जो उत्थल अकेडमी के जो बंदे होते हैं जो वो गुस्से से देख रहे होते हैं। हम देखते हैं एक बंदी जो होती है, एक लड़की, वो अपने एक एक आंख पे मतलब कि पावर पावर डिटेक्टर वैल्यू दिखा रही होती है। वो कहती है किसी एक का सिक्सटी नाइन है, किसी का सेवेंटी वन है, और जो सबसे हाईएस्ट जो है वो उस ब्यूटीफुल लड़की का है जिसका सेवेंटी थ्री है। हम्म हुआंग अलायंस के पास लगता है थोड़े बहुत बंदे आ चुके हैं, पर लेकिन ये है तो सारे नूबीना। हम देखते हैं एक लड़की जो कि लाल जो लाल ड्रेस में होती है, ये रुयामा मतलब की कंट्री की मतलब की रिप्रेजेंटेटिव होती है। वो कहती है कि कभी भी किसी को देख के या फिर उसका पावर लेवल देख के कभी उसको जज मत करो, क्योंकि एक बंदा, एक रियल वॉरियर हमेशा अपनी पावर को छुपाता है, समझे। लहरें भी कभी जानबूझ के नहीं उड़ती, समुद्र का पानी हमेशा शांत रहता है, पर लेकिन जब तूफान आता है तो वो अपनी रियल पावर दिखाता है। हम देखते हैं एक कैप्टन अमेरिका का सूट बूट पहन के एक बंदा आता है। वो कहता है कि हम तीनों कंट्रीज के जो रिप्रेजेंटेटिव वो कल टेनिस ग्राउंड में हार गए थे वांग अकेडमी से। ये कितनी शर्मनाक बात है कि हम यूजलेस लोगों से हार गए। और ये लास्ट साल की विजेता कंट्री भी होती है, और ये कंट्री जो है मतलब कि उथल अकेडमी यानी कि उथल कंट्री, ये पूरे वर्ल्ड के बीच में यानी सेंटर में आती है। देखते हैं टीचर जो होती है वो कहते हैं तो ठीक है सभी लोग बैटलशिप के अंदर बैठ जाओ, हम लोग जल्द ही निकलने वाले हैं, कंपटीशन जल्दी शुरू होने वाला है। अपने उन्हें कहती है जो चारों कंट्रीज के जो क्या रिप्रेजेंटेटिव जो है वो बहुत बड़े बड़े क्लाइंट से बिकॉम करते हैं यानी बिलोंग करते हैं। हमारी कंट्री की लिन फैमिली है जो कि सेकंड नंबर पे आती है वैसे हमारी हुआंग कंट्री में, पर लेकिन जो लिन फैमिली जो है अगर यहाँ पे लिन बाओ होता तो वो नंबर वन पे होता, पर लेकिन जो लिन बाओ की जो फैमिली है लिन फैमिली वो एक नंबर की कमीनी फैमिली है, इसलिए हमने उनको रिप्रेजेंटेटिव नहीं बनाया है। मुझे बस शेन की चिंता है कि शेन किस हिसाब से इस, इस मैच में टिक पाएगा। फिर हम देखते हैं मैच, हम देखते हैं प्लेन के अंदर का सीन जहाँ पे हम देखते हैं हमारा शेन कहता है वाह क्या बाप रे। तो अच्छा ये है एक बेसिक सिटी जहाँ पे कंपटीशन होने वाला है। अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे कोई इंसान नहीं रहता, ये बात अच्छी है। वो बताती है क्योंकि जो सबसे पहले बीस्ट का अटैक अगर पूरी दुनिया में कहीं हुआ था तो वो यहीं पे ही हुआ था, पर अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे कोई नहीं है। मैं कहता जब मैं बहुत ताकतवर बन जाऊँगा तब देखना मैं इस जगह को भी एक रहने लायक जगह बना दूँगा लोगों के लिए। हम देखते हैं नौकरानी कहती है आपका आइडिया तो बड़ा अच्छा है मिस्टर शेन पर, लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे बहुत सारे हिडन डेंजर भी है जो कि बहुत पावरफुल भी है, समझे। यहाँ पे अगर दस परसेंट ह्यूमन भी यहाँ पे अगर आके रह लेना वो भी बहुत बड़ी बात है। देखते हैं वो लोग एक टावर के पास पहुँचते हैं जहाँ पे वो लोग कहते हैं बाप रे ये टावर है या क्या है, इतना लंबा तो मेरा भी नहीं होता, बाप रे क्या हमारा कंपटीशन इसके अंदर होने वाला है। हम देखते हैं टीचर कहती है, वो कहती है सभी लोग शांत हो जाओ। बताती है कि मैं बताती हूँ इस गेम के इस वर्ल्ड यूथ कंपटीशन के रूल क्या है। आप लोगों को चार यानी कि चार कंट्रीज के लोग यहाँ आ चुके हैं। इस टावर का नाम है ग्लोरी टावर, समझे। इसके ऊपर सौ फ्लोर है, समझे। आप लोगों को एक एक फ्लोर के ऊपर अपने आप टेलीपोर्ट कर दिया जाएगा जैसे ही आप एंटर करोगे। आप लोगों को वहाँ पे उस, उस फ्लोर के ऊपर जो डीमन होगा उससे हराना है और आप लोग सक्सेसफुली ऊपर वाले फ्लोर पे पहुँच जाएँगे। जो भी बंदा ऊपर वाले टॉप फ्लोर पे पहुंचेगा, सबसे ऊपर वाले हम हंड्रेड फ्लोर पे, वो बंदा जीत जाएगा इस पूरे कंपटीशन को, समझे। हाँ इसमें आप थोड़े बहुत मतलब कि कानून तोड़ सकते हो, पर लेकिन अगर आपने हद से ज्यादा कानून तोड़े तो आपको इसके लिए सजा भी मिलेगी। और इंक्लूडिंग यहाँ पे अगर आप आगे चलते जाओगे तो आपको दस या बीसवें फ्लोर के ऊपर आपको अपने ग्रुप में की कंपटीशन भी करने को मिल सकता है, यानी कि आप टीम में भी कंपटीशन कर सकते हो। और यहाँ तक कि आपको स्टार भी कलेक्ट करने हैं, अगर आप चाहे आप जीत भी क्यों ना जाओ, पर लेकिन अगर आपको स्टार कम मिले हैं तो आपको बहुत मतलब कि मुश्किल होगी। आपको हर फ्लोर पे हरा के आपको स्टार पाने होंगे जिससे आप बहुत आगे बढ़ सके। जिस, जिसके पास यानी कि जिस कंट्री की टीम के पास सबसे ज्यादा स्टार होंगे वो कंट्री मतलब कि क्वालिफाइड होगी आगे आगे पहुँचने के लिए, समझे। दोनों जुड़वा बहना कहती है कि बाप रे ये फ्लोर सौ हंड्रेड हंड्रेड फ्लोर्स का है, बाप रे ये बिल्डिंग हंड्रेड फ्लोर की है। दूसरी वाली कहती है हम हुआंग अलायंस को निराश नहीं कर सकते। हमें कहता है अरे तुम लोग टेंशन क्यों ले रही हो, तुम लोगों को पोटेंशियल पॉइंट सिक्सटी एट या सिक्सटी सेवन है, समझे। तुम लोग बहुत पावरफुल हो, यानी कि सत्तर के आंकड़े के आसपास हो। तुम लोग जब साथ मिल जाती हो तो तुम दोनों को हराना बहुत मुश्किल है। मैं, मुझे पूरा यकीन है तुम लोग कर लोगी। और हम देखते हैं टीचर कहती है तो ठीक है, जैसा कि मैंने कहा है ये मैच अब शुरू हो जाता है। और हम देखते हैं सभी लोग एक साथ उस टावर की तरफ बढ़ जाते हैं और हम देखते हैं वो लोग गेट के पास पहुँच जाते हैं, गेट के अंदर घुसते हैं और हम देखते हैं वो लोग टेलीपोर्ट होना शुरू हो जाते हैं। हम देखते हैं लिन जो होती है वो कहती है तो ठीक है ऊपर वाले फ्लोर पे मिलते हैं एक साथ। वो कहता है ठीक है क्यों नहीं जरूर। हम देखते हैं हमारा मेकर अचानक से एक रूम के अंदर टेलीपोर्ट हो जाता है। वो कहता है अच्छा तो ये है फ्लोर नंबर वन, हम्म ठीक है मैं देख सकता हूँ, मुझे नहीं पता कि कर किस हिसाब का बीस्ट आएगा, पर लेकिन चलो देखते हैं। हम देखते हैं टाइमर कहता है कि आपके पास मात्र दस मिनट है, दस मिनट के अंदर आपको एक ए लेवल के बंदे को हराना है। हम देखते हैं उसके सामने एक पिकाचू जैसा एक मॉन्स्टर आता है जो कि हट्टा कट्टा है। हमारा मेकर कहता है बाप रे ये क्या है आखिरकार, ये क्या है, मुँह एकदम छोटा सा, शरीर इतना बड़ा, बाप रे क्या है, और क्या मुझे हर दिन ऐसे मॉन्स्टर्स को हराना होगा। फिर हम देखते हैं मामे उसका भी घोड़ा काट देता है, उसको भी हरा देता है। वो कहता है पर लेकिन सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट ये ट्रिक है जिसको हराना है हरा लो भाई, तो सबसे बहुत आसान है। हम देते हैं सिस्टम कहता है आपने एक लेवल की, आपने एक लेवल को क्लियर किया है, आपको दो स्टार मिलते हैं, चलिए नेक्स्ट लेवल पे। हम हमें कहते हैं ठीक है चलो यार नेक्स्ट लेवल पे। हम देखते हैं नेक्स्ट लेवल पे भी वो यही करता है, नाइन्थ फ्लोर तक पहुँच जाता है, वो नाइन्थ फ्लोर तक ऐसा ही करता है।
हमारा मेन कहता है, यार नाइन्थ फ्लोर तक जीतना बहुत ज़्यादा मुश्किल था, पर आ कर तो लिया। चलो अब अगले फ्लोर पे चलते हैं। हमें कहते हैं, चलो अब देखते हैं इस फ्लोर पे कौन है, ये टेंथ फ्लोर है। चलो तभी हम देखते हैं उसके आगे वहाँ पे हमारे मेन की girlfriend यानी लिन होती है, और यहाँ तक कि वहाँ पे जो क्या बोलते हैं रुयुमा कंट्री जो है उसकी रिप्रेजेंटेटिव भी होती है। हमारे मेन कहते हैं तुम दोनों यहाँ कैसे? वो कहती है कि एक्चुअली टेंथ फ्लोर पे हम सबको रेंडमली सेलेक्ट कर लिया गया है, अब मुझे नहीं पता शायद तक हम लोगों को आपस में शायद तक फाइट करनी होगी। वो अपने मन में कहती है कि आखिरकार मैं ब्रदर शाह की कैसे, किस हिसाब से मैं इनकी कॉम्पिटिटिव बनूंगी, रूल्स के अगेंस्ट में मैं जा नहीं सकती, इनको मार इनको मार नहीं सकती, ये मेरे पति देव है, मेरे स्वामी है, मैं इनको कैसे मार सकती हूँ, मैं क्या करूँ आखिरकार, और अगर मैं हार गई तो मेरी फैमिली का, मेरी कंट्री का नाम डूब जाएगा। हम देखते हैं एक पीछे से बड्डा सा मोटा सा बंदा आता है, वो कहता है एक्चुअली हमें इस टेंथ फ्लोर पे टीम की तरह काम करना है। सुन के मामे कहते हैं क्या क्या मजाक कर रहे हो यार, इस बंदे के साथ मुझे इन सब के साथ टीम में टी, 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 टीम में काम करना होगा, क्या मजाक चल रहा है क्या यार, इसको देख के तो मैं ऐसा बता सकता हूँ अगर इसके आगे मैंने ढोल फोड़ दिया ना ये बंदा वहीं पे मर जाएगा हार्ट अटैक आके। देखते हैं अभी जो करंट प्रोग्रेस है उसके अकॉर्डिंग हमारे मेन और लिन केवल अभी तक इकलौते दो ही बंदे हैं जो कि टेंथ फ्लोर तक पहुंचे हैं। नौकरानी जो होती है वो एट्थ फ्लोर पे होती है, जुड़वा बहनें सिक्स्थ फ्लोर पे होती है। और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं खत्म हो जाता है। तो मिलते हैं दोस्तों अगले नए वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।